प्रथम लागू दो चरण को धनिये न छोड़ा आयो छी। लाकतली लाल एरिया मेरे जीव के जीवन, मेरे जीव के जीवन। इन पाँव तले पड़ी रहो, धनी नजर खोलो बातू। पलन वाड़ू निरखु नेत्रे, मेरे जीव के जीवना, मेरे जीव के प्रीतम मेरे प्राण के आत्म के आधार, सर्व शोभा देने योग्य हो श्री लीला नित्य विहार, श्री लीला नित्य विहार। बोलिए श्री Prannath, बोलिए श्री Prannath. प्राणाधार आत्म संबंधी धामधनी के लाडले एवं प्यारे श्री सुंदर साथ जी, तुम्हारे श्री चरणों में मेरा कोटि कोटि प्रणाम। प्राणाधार आत्म संबंधी धामधनी के लाडले सुंदर साथ जी, कल के प्रसंग में हमने ब्रज लीला के अंदर जो जो लीलाएं देखी, प्रारंभ से हमने तीनों ब्रह्मांड तीनों ब्रह्मांड अलग अलग समय पर तीनों ब्रह्मांडों की जो अलग अलग लीला, उस चौपाई के आधार पर सबसे प्रथम हम ब्रजमंडल में उतरे और पहले ब्रह्मांड जो ब्रजमंडल हुआ, प्रथम ब्रह्मांड, उसमें हमने जो कल श्री Prannath जी की Tartam-Vani, ब्रह्मवाणी, श्री कुलजम वाणी, शास्त्रों की भाषा में उसको स्वसम Veda, आत्मवेद कहते हैं। वो वाणी के आधार पर हमने कई ब्रजलीला का आनंद लिया, ब्रजलीला के प्रेम का रस पिया। और आज, कल मैंने बताया था सुंदर साथ जी कि धामधनी ने रास ग्रंथ में बताया कि नरसिंह मेहता ने ब्रजलीला का तो बहुत विस्तार से सुंदर मनोरम वर्णन किया है, लेकिन रास लीला का वर्णन सुखदेव मुनि ने किया, वो भी प्रतिबिंब का किया, असल का वर्णन वो नहीं कर पाए। कल भी धामधनी ने वाणी के माध्यम से बताया, इसलिए मैं ब्रज की लीला का ज्यादा विस्तार से नहीं किया क्योंकि नरसिंह मेहता ने कर दिया यह वर्णन, और सुखदेव मुनि ने भागवत में भी किया ब्रज का वर्णन बहुत विस्तार से। उसका प्रमाण श्री Prannath जी की वाणी में प्रकाश ग्रंथ के माध्यम से बताया कि सुंदर साथ जी, भागवत के दसवें स्कंद वो पुष्टि मार्ग संप्रदाय वैष्णव जनों के हार्ट है, हृदय है। क्या है? दसवें स्कंद है वो हृदय है। उसमें से सिर्फ दसवें स्कंद को हम निकाल लेंगे तो उसमें कुछ नहीं बचेगा, निष्प्राय हो जाएगा, वो निश्चेतन हो जाएगा। क्योंकि दसवें स्कंद में ये हद ब्रह्मांड का जो हमने दो दिन विस्तार से वर्णन सुना, यह हद के परे की बात है। दसवें स्कंद में नारायण तक की बात नहीं है। बेहद योग माया ब्रह्मांड में जो कृष्ण तत्व ने लीला की, वो लीला का वर्णन सुखदेव मुनि ने दसवें स्कंद में रखा। उसमें श्री Prannath जी ने बताया कि प्राणधार सुंदर साथ जी, दसवें स्कंद में उनतीसवें अध्याय से लेकर पैंतीस, उनतीसवें अध्याय से लेकर पैंतीस तक रास का वर्णन है। ऐसे तो Prannath जी ने ज्यादा विस्तार से बताया कि नब्बे अध्याय है दसवें स्कंद में। कितने अध्याय? नब्बे अध्याय है। नब्बे में तीस अध्याय ब्रजलीला के वर्णन है और पांच अध्याय में रासलीला के वर्णन है। पांच अध्याय उनतीस से पैंतीस तक। फिर आगे Prannath जी ने तो यह भी बताया और भागवत में भी बताया, श्री Prannath जी ने बताया कि सुखदेव मुनि जब रास का वर्णन करते करते पांच अध्याय में मैंने अभी बताया कि प्रतिबिंब लीला का वर्णन किया, असल का वो नहीं कर पाए।
वर्णन तो बहुत ग्रंथों की रचना हो जाती जो करने लगते ने तो, लेकिन पांच अध्याय में और एक सीमित पांच अध्याय में अमुक श्लोकों में ही क्यों सीमित कर दिया? यथा तो कई ग्रंथ रचना कर देते तो भी ये रास का वर्णन पूर्ण नहीं हो पाता, क्योंकि रास की भूमिका अखंड है। वो इस जुठी जुबा से ये वर्णन नहीं हो पाता। मेरे को तो आपको यह बताना है सुंदर साथ जी, किसी Prannath जी ने सिर्फ रास का वर्णन किया, व्रज का क्यों नहीं किया, ये मैं थोड़ा भाव में बताऊंगी। ब्रज का वर्णन ऐसे एक कालमाया के ब्रह्मांड बने थे। कैसे बने थे? ऐसे एक कालमाया के ब्रह्मांड बने थे जैसे दिन और रात्रि का था। और कालमाया के ब्रह्मांड में जो लीला हुई, ऐसे ही कालमाया के ब्रह्मांड में यहाँ की लीला हुई। भले ही ऐसा ही बना था दिन और रात्रि का, यहाँ ही लीला हुई। तो यहाँ की लीला ध्यान से सुनना सुंदर साथ जी, मन बुद्धि और अंतस्करण के धरातल पर हो सकती है, लेकिन जो मैं भेद है ना वो मैं बताने जा रही हूं। लेकिन जो रास की लीला कहाँ हुई? बेहद में हुई, अक्षर ब्रह्मांड से परे हुई। तो वो वर्णन मन के धरातल पर नहीं होता, वो वर्णन बुद्धि के धरातल पर, चित्त के धरातल पर, यह धरातल पर, ये जीव के धरातल पर यह वर्णन नहीं होता। वहां तो मन, बुद्धि, चित्त, अहंकार, इंद्रिया, उससे परे जाकर यह वर्णन कर पाते हैं। मन बुद्धि के धरातल पर वर्णन ये नहीं हो पाते। इसलिए तो सुंदर साजी नरसिंह मेहता जब रास देखने के लिए गए, हाथ में मसाल भी थी, अपना हाथ जलने लगा। था कहाँ का रहने वाला? जूनागढ़ का। वहां बैठे बैठे हाथ में मसाल, रास का वर्णन देखने के लिए गए, हाथ जलने लगा, रास नहीं देख पाए, अखंड रास वो नहीं देख पाए, प्रतिबिंब की थोड़ी सी झलक मिली, हाथ जल गए। लेकिन Prannath जी ने वाणी में बताया, मैं बार बार Prannath जी की वाणी का स्पष्टीकरण करूंगी क्योंकि भेद इससे खुलेंगे, भागवत से वाणी नहीं खुलेगी। सुंदर सा जी ध्यान देकर सुन लेना आप आज। भागवत से वाणी नहीं खुलेगी, Veda ओं से वाणी नहीं खुलेगी, शास्त्रों से वाणी नहीं खुलेगी, गीता से वाणी नहीं खुलेगी, रामायण से वाणी नहीं खुलेगी, पुराणों से वाणी नहीं खुलेगी, कुरान से वाणी नहीं खुलेगी, बाइबल से वाणी नहीं खुलेगी, गुरु ग्रंथ साहिब से वाणी नहीं खुलेगी, बीजक ग्रंथ से वाणी नहीं खुलेगी, लेकिन वाणी से सब शास्त्र खुलेंगे। बोलो श्री Prannath.
हम जो भागवत लेकर ये खोलने के लिए जा रहे हैं तो भागवत से ये नहीं खुलेगी, क्योंकि भागवत के खोलने की कल क्या है, ये चाबी क्या है, ये वाणी है। ये आगे मैं बताऊंगी जब देवचंद्र जी का प्रसंग आएगा, मैं वाणी को माध्यम बनाकर बताऊंगी, मेरी अपनी बात घर की बात मैं नहीं लूंगी। जब देवचंद्र जी को तीसरा दर्शन होगा ने, जब ध्यान में, तभी भागवत गीता के रहस्य खुले, ऐसी चौपाई बताई है। क्यों भाई पहले नहीं खुले? भागवत तो चौदह साल निष्ठावन सुने, सुने ने, क्यों नहीं खुले? तीसरे दर्शन के बाद खुले। कौन आ गई अंदर? जागृत। जागृत बुद्धि के सिवा किसी के अंदर गुज मायने रहस्य नहीं खुलेंगे, क्योंकि Prannath जी ने वाणी में बताया, एते द्रिंती लोक में हुती जो बुद्ध सुपन, सो बुद्ध जी बुद्ध जागृत ले प्रगटे पुरी नौतन। विक्रम सन सोलह सौ अड़तीस तक जागृत बुद्धि इस ब्रह्मांड में नहीं आई थी। कौन भेद खोल सकता बुद्धि के बिना? पार की बुद्धि के सिवा कोई भेद खोल सकता क्या? इसलिए सुंदर साथ जी, गीता, भागवत, जो भी शास्त्रों है, सब के हम बोल भी, बोलते भी है कि ये वाणी से सब भेद खुला, जब हम भेद ही जानेंगे। लीला तो सबको पता है, आज पूरा जहां जहां रहस्य आएगा, जहां जहां भेद आएगा, मायना आएगा, वो आज खोल कर हम देखेंगे। तो श्री Prannath जी ने बताया कि प्राणदास सुंदर साथ जी, भागवत के दसवें स्कंद में सुखदेव मुनि ने जो प्रतिबिंब लीला का वर्णन किया है, ये भी आज मेरे को एक बात याद आई, अंदर से भेद खुला जब सुबह को मैं पढ़ रही थी तब, कि कैसे प्रतिबिंब लीला का वर्णन किया उसने। मैं थोड़ा अंदर से चिंतन कर रही थी, स्वाध्याय कर रही थी, तभी पता लगा कि यहाँ की जो प्रतिबिंब लीला हुई, ये मैं आगे बताऊंगी, लेकिन थोड़ा भेद यहाँ खोलती हूं। यहाँ की जो प्रतिबिंब लीला हुई सुंदर साथ जी, यह प्रतिबिंब लीला तो जहां रास हमारा, वहां से रास से हम परम धाम में वापस लौटे ने, मूल मिलावे में, मूल तन में हमारी परात्म तन में हमारी सुरता वापस लौटी। हमारे नूरी तन कहाँ खंड हो गए? रास में, केवल ब्रह्म में, सबली के महाकारण में हमारे नूरी तन अखंड हो गए। सबली के कारण में हमारे ब्रज की लीला वाले जीव अखंड हो गए सुंदर साथ जी। और हम आगे बढ़ेंगे। ये बात आज याद आई कि उठने वाली यहाँ जो यहाँ उठी ने सुरता है, ये कौन है?
हम तो वापस चले गए, हमारे तन अखंड हो गए। और यहाँ जो सीधे रात से शुरू हुआ, ये मैं आगे बताऊंगी। और उसके बाद जो ग्यारह दिन की लीला हुई, और ग्यारह दिन के बाद 112 साल की जो लीला होगी, द्वारिकावासी और मथुरावासी की लीला, तो यहाँ उद्धव संदेश लेकर आए, अक्रूर मथुरा लेने के लिए आए गोकुल से आए ने। मैं भेद बताने जा रही हूं, यहां ध्यान से सुनना सुंदर साथ जी। तो यह लीला तो वहां घटित ही नहीं हुई है। समझ गए मेरी बात? समझ गए मेरी बात? सुखदेव मुनि ने अखंड का पार ब्रह्म रस का यही भागवत इतना चरण रख दिया लालदास जी महाराज ने वित्तक साहिब में, पार ब्रह्म रस का यही भागवत। फिर पार ब्रह्म की बात कर रहे, फिर बता रहे कि यहाँ की बात नहीं है, फिर सुखदेव मुनि प्रतिबिंब की बात कर रहे, ये तीनों बात अटपटी है। खोलिए भेद उसका, कैसे हम दूसरे को समझाएंगे सुंदर साथ जी। और भी आज एक बात खुली मेरे को, धामधनी ने खोली, उसके हुक्म से खुली। एक बात और भी खुली कि आज सुंदर साथ जी जो पूज्य पांडुरंग शास्त्री योगेश्वर भाई बहन, मैं परसों भी एक बात रखी थी, मैं सबको प्रणाम करती हूँ। आज पुष्टि मार्ग वाले भी कई वैष्णव जन सब हमारी आत्मा है, कोई अलग नहीं है। मैं आज भेद खोल रही हूँ आपके पास, एक विनंती करके, एक माफी मांग के क्षमा चाहती। एक बात और भी खुली कि गीता को कहने वाले योगेश्वर, वो भी एक योगेश्वर श्री कृष्ण को ही तो मानते हैं। और पुष्टि मार्ग में मानने वाले वैष्णव जन वो भी एक कृष्ण तत्व को ही मानते हैं, यही कृष्ण तत्व को मानते हैं, वो भी एक कृष्ण के नाम पर ही पहचान है उसकी। ऐसे आज हम भी यही कहते हैं कि भाई कृष्ण के तन में हमारी ग्यारह साल और बावन दिन की लीला हुई, मानते हैं ना। ऐसे राधा स्वामी मत वाले ये भी कृष्ण के नाम की स्पष्टीकरण करते हैं। ऐसे एक मत है और स्वामीनारायण संप्रदाय, वो भी अखंड ब्रज और रास की बात करते हैं अपने वचनामृत में। शिक्षा पत्री और सत्संगी जीवन में नहीं है उसका, जो तीन, उसकी तीन किताबें हैं, शिक्षा पत्री, सत्संगी जीवन और वचनामृत। वचनामृत में थोड़ी, ज्यादातर तो नहीं, थोड़ी बातें बताई है अखंड ब्रज और अखंड रास की बात, तो वो भी कृष्ण तत्व को लेकर बात कर रहे हैं। चलो ये बात तो दूरी की रही, और मैं और एक गहराई में बात लेने जा रही हूं।
कि सब कृष्ण कृष्ण की बात तो सब कर रहे हैं, और दूसरे पंथ को छोड़ो, सिर्फ वल्लभाचार्य जी पुष्टि मार्ग संप्रदाय में वो भी बोलते हैं कि हम 11 साल और 52 दिन की ही लीला को मानते हैं। चलो तब आप कैसे स्पष्टीकरण करेंगे उसके सामने? मेरे सा-, मेरे पास कोई उत्तर मेरे को दे सकेंगे क्या अभी? 11 साल और 52 दिन की लीला को तो वो भी मानते हैं, कैसे आप भेद खोलेंगे वाणी के सिवा? समझ रहे हैं मेरी बात को आप? मेरी कई बार उसके साथ डिस्कस होती रहती है। कई बार मेरी बुआ है ना, वो भी अपने घर में लाले की, लाला की सेवा करती है, बाल गोपाल की। मैं कैसे समझाऊं उसको? वो कृष्ण बोले तो मैं भी कृष्ण बोलूंगी, वो 11 साल 52 दिन बोलेंगे तो मैं भी यही बोलूंगी। समझ में आ रहा है क्या? आप कैसे भेद खोल के, मैं आपको यह पूछ रही हूं कि आपको मैं बोल दिया कि कई मत पंथ वाले आपके पास आएंगे, आपको पूछेंगे, आपके साथ बात करेंगे। आप जो कृष्ण के मात्र नाम और रूप को लेकर जो आप बात करेगी तो आप कैसे स्पष्टीकरण करके उसको बताओगी? बताएंगे क्या मेरे को? मैं आगे बताऊंगी आपको, अभी नहीं बताऊंगी, आप इंतजार करो। समझ में आ रहा है मैं क्या कह रही हूं? सब वही नाम वाले कृष्ण के नाम से ही तो दुनिया जानती है। मैं नहीं कह रही हूं कि अक्षरातीत श्री कृष्ण नहीं है, मैं सिर्फ इतना भेद समझाऊंगी आज आपको। धामधनी की कृपा से अंतिम तक जो बाकी रह जाएगा तो कल समझना, कोई बात नहीं, 5 दिन तीन भले चलती रहे। धामधनी बताएंगे आज पक्का। सुंदर साथ जी, जो नाम और रूप और तत्व, पहले तो तीन बात आप ध्यान से सुन लो। नाम, रूप और तत्व और गुण, चार बात ले लो ना। नाम, रूप, तत्व और गुण, मैं चार बात को थोड़ी देर में समझा दूंगी। नाम किसका पड़ता है सुंदर साथ जी, मेरे को कोई बताएगा? शरीर का। किसका? जीव का नहीं पड़ता। जो जीव का पड़ता है नाम, तो अंदर वाला जीव थोड़ी देर के लिए पक्षी, पशु, कीट पतंग में चला जाएगा तो उसका नाम ज्योत्सना बेन होना चाहिए ना। समझ में आ रहा है? जो जीव का नाम होता तो ये जीव थोड़ी देर के लिए गाय में चला गया तो गाय का नाम ज्योत्सना बेन होना चाहिए, गाय नहीं।
किसका नाम है? शरीर का। समझ में आ गया? शरीर को क्या बोलते हैं? रूप। रूप समझ में आ गया? रूप नाम, नाम किसका है? रूप का। फिर आगे जाए तत्व, हमने कितने तत्व का तन धारण किया है? पांच। पृथ्वी, जल, तेज, वायु और आकाश, पांच तत्व का। हमारे अंदर कितने गुण हैं? तीन, सतो, रजो और तमो, तीन गुण है ना। पांच तत्व, तीन गुण, और ये पांच तत्व वाला बॉडी, तीन गुण और रूप जो हमने धारण किया ना, ये शरीर, नाम, तत्व और गुण। और भागवत में भी बता दिया कि जब महाप्रलय होगा तभी पांच तत्व बचेंगे क्या? पांच तत्व नहीं बचेंगे तो गुण बचेंगे, तो रूप बचेंगे, तो क्या नाम बचेंगे? और Prannath जी ने भी आगे आएगा प्रसंग, वाणी में भी बता दिया, वित्तक साहब में भी बता दिया। सुंदर साथ जी, पांच तत्व मिल भई अंधेरी हुआ चौदह लोक पतन बताया ने। चलियो जुग जाए रे सुध बिना, सुध बिना, सुध बिना, चलियो जुग जाए रे सुध बिना। और उसके बाद सुंदर साथ जी भागवत में भी बता दिया। और वित्तक साहब में क्या बताया? जब दोनों भाई गोवर्धन भाई और मिहराज कांजी भट्ट के वहां गए तो बताया ने कि चार कितने प्रकार के प्रलय, कितने लोक, कितने तत्व, कितने गुण, तभी क्या जवाब दे पाए वो? भागवत कथाकार तो थे, तो उसके पास भेद खोल जाना चाहिए ना, क्यों नहीं खुला? मैंने अभी बताया ने कि भागवत से वाणी नहीं खुलेगी। भागवत से वाणी तो कांजी भट्ट खोल देते ने, उससे पहले सुखदेव भी खोल देते, व्यास मुनि भी खोल देते ने, लिखने वाले कथाकार पहले खोल देते। सुंदर साथ जी, नाम, रूप, तत्व और गुण जितना भी हमने धारण किया है उसका एक दिन नाश होने वाला है। तो नाम और तत्व से ऊपर उठकर और गुण, नाम तत्व और गुण से ऊपर उठकर सिर्फ हमको यही जानना है कि सिर्फ शक्ति को बोलो श्री Prannath. हमारी 20 दिन या 19 दिन जितने दिन चर्चा चलती रहेगी उसमें 5 दिन छठे दिन में सुंदर साथ की लीला और सातवें दिन में बिस्त की लीला, अखंड मुक्ति की लीला आएगी ये वितक साहेब में। तब तक सातवें दिन में हम जब वापस लौटेंगे मुक्ति के स्थान में और हमारा जीव अखंड होगा, हमारी सुरता परत परम धाम में वापस लौटेगी मूल तन में, तब तक 18-19 दिन में हम यही जानेंगे कि सिर्फ शक्ति को, किसको?
आवेश शक्ति को। जो आवेश शक्ति पहले दिन कृष्ण नाम के तन में आई, वो तन छोड़ दिया व्रज में। जो हम नाम और रूप को पकड़ के रहेंगे, तो अभी आपने बोला ने नाम रूप का तो नाश हो जाएगा। वो शक्ति दूसरी दिन कहाँ गई? रास में गई ने, वो तन तो व्रज में छोड़ दिया। हमने कल भी सुना था, परसों भी सुना था कि आत्मा जन्मती मरती नहीं है तो परमात्मा कभी गर्भ में नहीं आता। कल भी हमने देखा था कि विष्णु के जीव ने जन्म लिया, फिर वो तन छोड़कर रास वाला नूरी तन वहां अखंड हो गया और रास खेल के बरा रबाए श्याम। तो शक्ति आई ने, तो मोहम्मद साहिब को भी हम कृष्ण क्यों नहीं कहते, जो वही तन हो तो नहीं कहते ना, क्योंकि सिर्फ शक्ति आई। तो उस ना, उस तन का नाम क्या पड़ा? मोहम्मद साहेब। और वो शक्ति मोहम्मद के तन को छोड़कर कहां चली गई? सतगुरु धनी श्री देवचंद्र। तो वो रूप को हम पकड़ के रहेंगे सतगुरु कर कर, तो वो भी छोड़कर चले गए हमारे बीच से। चौहत्तर साल, चौहत्तर साल और उस साल में एक मास, पांचवें दिन में दो मास और दस दिन, उसमें चौहत्तर साल, साल में कितने? एक मास कम रहे ने, हमारे बीच से अंतर ध्यान लीला हो गई, हो गई ने। सतगुरु किसको कहा? सतगुरु किसको कहा सुंदर साथ जी? अंदर बैठने वाली शक्ति को। प्राणना जी ने वाणी में बताया कि सतगुरु मेरे श्याम जी, तो श्याम कौन है? अक्षरातीत प्राण नाथ पूर्ण ब्रह्म परमात्मा। और वो शक्ति चौथे दिन की लीला पूर्ण करके पांचवें दिन में किस तन में गई? मिहराज ठाकुर के तन में गई ने। तो मीरा ठाकुर को हमने Prannath नहीं किया, लेकिन अंदर शक्ति आई ने जो पहले दिन में लीला कर रही थी, वो शक्ति किसके तन में आई? पांचवें दिन के जो तन धारण किया वो तन में आई, इसलिए उसको Prannath कहा। Prannath कोई पूर्ण ब्रह्म परमात्मा का नाम नहीं है कोई सुंदर साथ जी, इसलिए तो मैं दो तीन दिन से बोल रही हूँ कि वो नाम से परे है, वो शब्द से परे है, वो शब्दातीत है, वो इंद्रियातीत है, वो बेहद से परे है। जो शक्ति आती है वो अलग अलग तन का धारण, तन धारण करती है और नाम वाला एक रूप धारण करती है। वो शक्ति लीला करके फिर वापस चली जाती है, लेकिन ये शक्ति का कोई नाम नहीं होता। हम Prannath और अक्षरातीत इसलिए बोलते हैं कि हम सबके अंदर वही प्राण बैठे हैं। कौन प्राण?
मूल तन से जो आत्मा आई ना इस झूठे तन में, नश्वर तन में, तो उसको प्राण बोला। क्या बोला? प्राण बोला। और ये हमारे नाथ है, प्राण के नाथ है, इसलिए उसको प्राण नाथ बोलते हैं। और एक और स्पष्टीकरण करे, अक्षरातीत क्यों बोलते हैं कि वो अक्षर से, अक्षर से परे अक्षर और अक्षर से भी परे अक्षरातीत है। वो अक्षरों में आता नहीं है, वो शब्दों में नहीं आता है, इसलिए उसको अक्षरातीत कहते हैं। उसको पूर्ण ब्रह्म कहते हैं। पूर्ण ब्रह्म इसलिए कहते हैं कि उसका धाम पूर्ण है, उसकी लीला पूर्ण है, उसकी शोभा पूर्ण है, वहाँ की सब कण कण पूर्ण है, इसलिए उसको शब्दातीत पूर्ण पूर्णानंद कहते हैं, पूर्ण ब्रह्म कहते हैं। और परमात्मा इसलिए कहते हैं, आप समझ लो आज कि हमारे अंदर आई वो आत्मा है, और आत्मा का मूल तन को क्या बोलते हैं मूल मिलावे में? पर आत्म। ये आत्मा, उसका मूल तन परात्म, और परात्म जिसके चरणों में बैठे उसको परमात्मा बोलते। ये आत्मा मूल तन परात्म, और जिसके चरणों में मूल तन बैठे उसको परमात्मा बोलते हैं, और इसलिए उसका नाम कोई नहीं है। और सुंदर साथ जी श्री राज जी इसलिए हम बोलते हैं कि ये अक्षर ब्रह्मांड के सर्वोच्च है, नारायण के सर्वोच्च है, ब्रह्मा विष्णु महेश के भी सर्वोच्च है, उसके आगे नारायण के सर्वोच्च, उसके आगे चारों पाद विभूति पाद है उसके भी सर्वोच्च है, और उसके आगे अक्षर ब्रह्म है उस, उसका भी वो सर्वोच्च है। और अक्षर के भी प्रियतम, हमारे प्रियतम जो भी कहो, उसका एक बाल लीला करने वाला सत्ता के स्वरूप कहो। कल हमने बोला था ने कि स्वरूप एक लीला दोई, तो अक्सर भी जिसके दर्शन के लिए जाते हैं, ऐसा सुंदर सा जी सर्वोच्च हमारे प्राणों के प्रीतम अक्षरातीत Prannath पूर्ण ब्रह्म इसलिए उसको कहते हैं। और सुंदर सा जी सच्चिदानंद पणम कहते हैं। राजाओं के राजा है, किसका राजा? नारायण के भी राजा, और अक्षर के चार विभूति पाद के भी राजा, अक्षर के भी सर्वोच्च एवं राजाओं के राजा होने से हम उसको राज जी कहते हैं। और सच्चिदानंद भी कहते हैं कि सत स्वरूप अक्षर ब्रह्म, चिदगन स्वरूप स्वयं राज जी, और आनंद स्वरूपा श्यामा जी, आह्लादिनी श्यामा महारानी, और उसके अंग रूपा आत्माएं, तो सत चिद और आनंद और ब्रह्म, ब्रह्मात्मा के अंग रूप पशु पक्षिया और पूरे परम धाम के पच्चीस पक्ष है। इसलिए सुंदर साथ जी उसको सत चिद और आनंद सच्चिदानंद कहते हैं। सच्चिदानंद शब्द तो कई मत संप्रदाय वाले सुंदर साथ जी बोलते तो हैं, लेकिन उसको पता नहीं है। साईं बाबा शिरडी में एक बार एक बार मैं गई थी तो उस मंदिर पर आप देखना, कई बार जाना हुआ आपका, तो वहां भी लिखा है कि सच्चिदानंद स्वरूप श्री साईं बाबा। सत चिद और आनंद कहते हैं किसको, ये सबको पता नहीं है। सुंदर साथ जी सच्चिदानंद इसको कहते हैं कि अनादिकाल, ध्यान से सुनना, अनादिकाल पहले जो जो स्थिति में जो स्वरूप में था और आज वर्तमान में भी वही स्वरूप में वही स्थिति में है, अनादिकाल बाद वही स्थिति में रहेगा ने, वही स्वरूप में रहेगा ने, उसको सच्चिदानंद कहते हैं। जो परिवर्तन होता है, जो बनता है, जो मिटता है, समझ समझ में आ रहा है, बदलाव आता है, चेंजेस आता है, उसको पूर्ण ब्रह्म या सच्चिदानंद नहीं कहते। सुंदर साथ जी परिवर्तन आने वाला, बदलने वाला, चेंज आने वाला और कंपमान से ये सृष्टि की जो रचना होती है, फिर लय होता है और ये सृष्टि के अंदर बार बार चौबीस अवतार आते हैं और लीला करके फिर वापस जाते हैं, लेकिन वो भी गर्भ से जन्म लेते हैं। एक बार मैंने परसों भी बोला था, कल भी बोला था कि बार बार अवतारों के रूप में चाहे वराह हो, ऋषि हो, कश्यप हो, मत्स्य हो, राम हो, परशुराम हो, सुंदर साथ जी या कृष्ण हो, ये सब नाम यहाँ के हैं। जिसने नाम धारण किया उसका नाश होने ही वाला है। तो नाम, मेरा यही कहने का भाव था कि नाम और तत्व और गुण से हम परे उठकर अंदर बैठने वाली शक्ति को सिर्फ पहचाने, वही शक्ति मूल शक्ति दिव्य परम धाम में रहती है। और आज हम ब्रह्मात्मा यही नश्वर खेल में आई है तो हमारे धाम दिल में वो धाम धनी आवेश शक्ति से आए हैं, मूलतन से नहीं आए हैं। बस इतना कहना था सुंदर साथ जी। हम आगे बढ़े कि कल की लीला हमने Prannath जी की वाणी के माध्यम से, अक्षरातीत की वाणी के माध्यम से कल हमने कई प्रसंग, कई घटनाक्रमों को देखा। आज आपको एक प्रश्न भी उठेगा। कल मैं उठने के बाद जब वहां पहुंची तो कोई सुंदर साथ ने प्रश्न भी किए कि दीदी आपने बहुत लीला ले ली, कृष्ण की कई माधुर्य प्रेममयी ऐसे मनोरम लीला का वर्णन किया, लेकिन बाल लीला से कोई शिव जी का या पूतना का या कोई वर्णन इंद्र का या जे वो क्या ब्रह्मा जी का वो वर्णन तो आया भी नहीं। मैंने कल भी स्पष्टीकरण किया था, मैं उसको बोला कि आपने कल ध्यान नहीं दिया होगा, कल आपने ध्यान नहीं दिया होगा, क्योंकि कल मैंने बताया था कि मैं भी यही कह रही हूं, सुन, समझ में आ रहा है ना? मैंने कल सिर्फ कृष्ण का नंद के घर प्रागट्य हो गया, पता है मैंने बोला था, आज बधाई ब्रज घेर घेर प्रगट्यासी नंद कुमार सजनी, आज बधाई ब्रज घेर घेर। कल मैंने साफ साफ बता दिया था कि सुंदर साथ जी ये वाणी को जाहिर करना है इस ब्रह्मांड में। समझ में आ रहा है मेरी बात? पहले मैंने प्राथमिकता वाणी को दी है। कल रेखा का भी फोन आ गया कि दीदी आपने कल वाणी के आधार पर बताया ब्रजलीला का वर्णन, भागवत के आधार पर क्यों नहीं बताया? मैंने बोला कल रेखा को कि रेखा भागवत का तो द्वापर से हो रहा है वर्णन, Prannath जी की वाणी द्वापर में कोई ने जाहिर की थी क्या? बोलिए सी। और 400 साल से ये वाणी आ गई, क्या संसार के मत पर जाहिर कर रहे हैं क्या? क्या ब्रह्मा कुमारी वाला, वाले मत वाले हमारी वाणी जाहिर करे? कभी जाना सेंटर में जाना सुंदर सा जी, आज आंख खोलकर सुन लेना। कभी देखा दादा भगवान वाले वाणी जाहिर कर रहे हैं क्या? निरंकारी मत वाणी जाहिर कर रहे हैं क्या? राधा स्वामी ये वाणी जाहिर कर रहे हैं क्या? पुष्टि मार्ग ये वाणी जाहिर कर रहे हैं क्या? ब्रह्मा कुमारी ये वाणी जाहिर कर रहे हैं क्या? तो ओशो रजनीश ये वाणी जाहिर कर रहे हैं क्या? श्री श्री रविशंकर ये वाणी जाहिर कर रहे हैं क्या? तो कौन करेंगे? कौन करेंगे सुंदर साथ जी? ब्रह्मा। इसलिए सुंदर साथ जी इस ब्रह्मांड में पहले वाणी को जाहिर करना है। कल वाणी की आप नहीं मानोगे, मैं यहां से एक शब्द झूठ बोलूं ने तो मैं गुनहगार बनूंगी। कल मैंने पक्का निर्णय लिया था, मैं घर से निकली तभी भी मैंने सोचा था, लेकिन मेरा सोचा हुआ चला नहीं। राज जी ने पूरा अंदर से एक इल्हाम मेरे को मैसेज आया कि तू किसकी वाणी जाहिर करने के लिए यहां बैठी हो। पहले वाणी में क्या Prannath जी ने बताया ये जाहिर करो इस ब्रह्मांड में, और संसार के जीवों को बताओ उसके पास ये वाणी नहीं पहुंची है, ये पूरे संसार के जीवों के लिए मुक्तिदाता है। किसके लिए है?
संसार के जीवों के लिए वाणी आई है। हमको तो सिर्फ घर, आत्मा, सुंदर साजी और हमारी धनी का पता लग गया, हम इधर उधर नहीं भटकेंगे। संसार के जीव बेचारे आज कई मत पंथों में भटक रहे हैं, उसको पता ही नहीं है कि अक्षरातीत पार ब्रह्म कौन है। आज देखो, आज दाहोद की ओर हमारे बच्चे आज पाँच छह दिन से लगातार यहाँ दाहोद के सुंदर साथ बैठे हैं। ये पंडाल की सेवा उसको सेवा दे गई, दे, दी गई है। मैं वहाँ पहाड़ों के इलाके में जब जाती हूँ ने, मैं उसकी हालत, उसकी स्थिति को देखकर इतनी दुखी होती हूँ। ऐसे पहाड़ों में बैठे सुंदर साजगी, उसको पता ही नहीं है। उसको जिसको पता लगा उसके पास एक किताब खरीदने का सुंदर साथ जी अपने पास अपना इतना भी पैसे या धन नहीं है। उसको देखो तो आप उसकी ओर तो देखो। और आज पहाड़ों में कई झोपड़ियों में कई गरीब लोग रह रहे हैं। सुंदर साथ जी उसको वाणी को प-, वाणी का पता नहीं है। उसको बताओ कि वाणी कौन है, ये अक्षरातीत का स्वरूप है और किस लिए वाणी आई है और कौन ये जाहिर करेगा और संसार को ये कौन बताएगा। जो हम भी संसार के धर्मशास्त्र जाहिर करते रहेंगे तो संसार के धर्मशास्त्र भागवत गीता रामायण तो सुंदर साजी त्रेता द्वापर और द्वापर के अंत तक जाहिर होती रही। और अभी हजारों मत पंथ कृष्ण तत्व को और भागवत और गीता को लेकर बात जाहिर कर रहे हैं, लेकिन वाणी किसी के पास नहीं पहुंची है। संसार को ये वाणी जाहिर करनी है। सुख शीतल करू संसार, चोर टाड़ी करू ओलावो, सुख शीतल करू संसार, अनेक विध देऊ सुख मारा साथ ने रास्तना वार। बेचारे को पता नहीं, कोई हनुमान को पत्थर की हनुमान को माथा टेक रहे, कोई शिव जी की लिंग को पत्थर की लिंग को मत्था टेक रहे। सुंदर साथ जी कोई ब्रह्मा विष्णु महेश को आराध्य इष्ट मानकर बेचारे चार धाम की यात्राओं में कोई एक महीना की या सवा महीना की, सुंदर साथ जी डेढ़ डेढ़ ढाई ढाई महीना की यात्रा कर कर बेचारे संसार के जीव अलग अलग मत पंथों में जो फंसे हुए जीव वहां जाकर दान दक्षिणा या होम हवन यज्ञ या पंडे पुजारी को मिलकर बस मान रहे कि हमने दान दक्षिणा कर लिया, चार धामों की यात्रा कर ली और चारों मठों में हमने प्रणाम कर लिया और बस हमारी भक्ति पूरी और हमारा कल्याण हो गया आत्म का। ये जीवों को पता ही नहीं कि पत्थर की मूर्ति हमको क्या देगी, पत्थर के भगवान क्या देंगे, क्योंकि जो शास्त्रों में बताया, आज खोल आंख खोलकर सुन लेना सुंदर साथ जी, Veda ओं में भी वर्णन कर दिया। Veda ओं में आठ प्रकार की मूर्ति का वर्णन किया।
एक लोहे की मूर्ति, एक पत्थर की मूर्ति, एक चांदी की मूर्ति, ऐसे एक सोने की, कोई पंच धातु की, ऐसे करके एक आठवां प्रकार की मूर्ति बताई, ज्ञानमय मूर्ति। किस मूर्ति? ज्ञानमय मूर्ति का वर्णन किया। आठवें प्रकार की मूर्ति ज्ञानमय मूर्ति। तो मैं आज हर मत पंथ वाले को आज एक नम्र निवेदन या प्रार्थना करके या आपके चरणों में कोटि कोटि प्रणाम करके आज आपके चरणों में मेरा सिर झुकाकर आपको एक बार अंतस्करण से पुकार करके आपको कह रही हूँ कि जड़ मूर्ति में प्रणाम करने से आपको कुछ नहीं मिलेगा। ये बेचारे को पता नहीं है। तो आप जो अपने आराध्य इष्ट का, जो जिसका भी आप सेवा पूजा अर्चना कर रहे हो, तो उसका ग्रंथ पधराइए अपने घर में। मान लो आप शिव का, शिव की पूजा करते हो तो शिव की मूर्ति में मत, मूर्ति के सामने मत्था टेकने से कुछ नहीं मिलेगा आपको। आप अपने घर में माहेश्वर तंत्र, पुराण संहिता या शिव पुराण पधराइए, या आप विष्णु को मानते हो तो माहेश्वर तंत्र में विष्णु की बहुत विस्तार से बात की गई है, या विष्णु पुराण पधराइए, या आप देवी को मानते हो तो देवी भागवत पधराइए, या राम लक्ष्मण को मानते हो जानकी को तो आपके घर में रामायण पधराइए, या आप योगेश्वर श्री कृष्ण को मानते हो तो आपके घर में गीता पधराइए, आप कृष्ण तत्व को मानते हो, मानते हो तो सिर्फ लाला की सेवा पूजा करके या उसको खिलौने से खिला के सुंदर सा जी उसको। और आगे मैं कहती हूँ कि ये करो, ये तो मात्र बाह्य कर्मकांड रहेंगे, आडंबर रहेंगे, लेकिन उसके बाद जो उसकी सेवा पूरी होने के बाद आप भागवत का पठन कीजिए। और बाहरी वेशभूषा, बाहर के आडंबर, बाहर शरीर को नहलाना धुलाना, वेशभूषा धारण करना, तिलक लगाना, गले में कंठी पहनना, ऐसे परमात्मा प्राप्त होने वाले नहीं है। आप जिसको भी मानते हो उसका एक आराध्य का एक अपने घर में धर्म ग्रंथ पधराइए, मूर्ति की पूजा मत करिए, मत करिए, मत करिए। मैं आज आपको ठोस दावा के साथ कह रही हूँ कि आप धर्मशास्त्र खोल कर देख लीजिए। ऐसे हमारे टंकारा ऋषि दयानंद सरस्वती, जिसने सत्यार्थ प्रकाश नामक ग्रंथ लिखा, उसमें उसने मूर्ति पूजा के बारे में बहुत बातें लिखी है। उसने चौदह बार इस संसार में विष पिया, हमारा संसार के कल्याण के लिए उसने बोला कि हे जीवो, आपका उद्धार, आपकी मुक्ति पत्थर की मूर्ति के सामने मत्था टेकने से, उसको खीर पूड़ी खिलाने से, या उसकी पूजा भक्ति करने से या परिक्रमा से आपको परमात्मा नहीं मिलेगा, क्योंकि चेतन आप हो, परमात्मा चेतन है और उस परमात्मा ने आपके अंदर चैतन्य, चेतन शक्ति जीव डाला है, तो चेतन परमात्मा चैतन्यता से ही मिलेगा, जड़ पूजा से, जड़ मूर्ति से आपको नहीं मिलेगा। Veda ओं में भी बताया, मैं प्रमाण देकर, क्योंकि आज मीडियो में चर्चा जा रही है, ये मां उसमें मेरी घर की बात नहीं चलेगी, हजारों लोग देख रहे हैं। आज मैं प्रमाण देकर बोल रही हूँ, मैं अभी सत्यार्थ प्रकाश का प्रमाण दिया और मैं Veda ओं का प्रमाण दे रही हूँ कि Veda ओं में भी बताया कि न त्वान्यो न पार्थिवो न जातो न जनिष्यते, न द्वितीयो न तृतीयो न चतुर्थो न पंचमो न षष्ठमो न सप्तमो न अष्टमो न नवमो। क्या बताया Veda में? ये परमात्मा एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं, पांच नहीं, छह नहीं, सात नहीं, आठ नहीं, नौ नहीं, ये परमात्मा एक है। बोलिए श्री Prannath. न त्वान्यो, उसके समान और कोई दूसरा नहीं है। तो आप एक ही परमात्मा। मैंने अभी थोड़ी जो बात आधी छोड़ी कि आप अभी अलग-अलग मत पंथों में अलग-अलग देवी देवता भगवान या अवतारों की जो पूजा आप कर रहे हो, आप अलग-अलग मत पंथों में अलग-अलग देवी देवता या अवतार की जो आप पूजा कर रहे हो, तो आप अपने शास्त्रों को खोल कर देख लीजिए। मैं आगे और थोड़ा बताऊंगी कि जो पूजा की है शास्त्रों में जो लिखी गई है, देवी देवता और अवतारों की जो पूजा लिखी गई है, वो प्राणधार आत्माएं, उसके गुणों की पूजा लिखी गई है। किसकी पूजा? उसके गुणों की पूजा लिखी गई है। उसके शरीर या मूर्ति बनाकर या उसको फोटो बनाकर कोई तस्वीर या चित्र की पूजा नहीं लिखी गई है। आप चित्र की पूजा कर रहे हो, चित्र की नहीं चरित्र की पूजा कीजिए। बोलिए श्री Prannath. चरित्र मतलब गुण, उसके गुणों की पूजा कीजिए। क्या कीजिए? गुणों की पूजा कीजिए। मान लो कि आप राम को मानते हो तो राम का रामायण पधरा कर घर में उसका पठन कीजिए, उसमें से आप पढ़िए कि राम ने क्या लीला की, मर्यादा पुरुषोत्तम ने घर में कैसा व्यवहार किया, भाई भाई कैसे रहते थे, पत्नी का कैसा सीता के साथ नाता था, लक्ष्मण के साथ कैसा व्यवहार था, उसकी पत्नी सुमित्रा कैसे रही, ऐसे उर्मिला कैसे रही, ऐसा आप जब उसका चित्र देखेंगे ना, पूरा चरित्र लीला का वर्णन आप देखेंगे ना, तभी पता लगेगा। सिर्फ सिर्फ राम, लक्ष्मण और जानकी की जो आप मंदिर में जाकर पूजा करेंगे तो उसमें से कुछ मिलने वाला नहीं है, क्योंकि जब तक हम ये धर्म ग्रंथ हमारे घर में नहीं पधराएंगे तब तक हमको पता नहीं लगेगा। इसलिए आपको मैं बार बार आपके चरणों में प्रणाम कर कर कह रही हूँ कि प्राणधार आत्माएं, आप जड़ मूर्ति की पूजा छोड़कर, क्योंकि जड़ मूर्ति की पूजा करते करते हमारी बुद्धि में भी जड़ता आ जाएगी और हमारी बुद्धि का जो विकास होना चाहिए, डेवलप होना चाहिए। और मैं आगे एक बात बताऊंगी कि कबीर ने भी बताया कि पत्थर पूजे हरि मिले तो मैं पूजू पहाड़। जो एक पत्थर का, एक ही पत्थर का आकार देके कई प्रकार की मूर्तियां बनाई, जो पत्थर पूजकर आपको हरि मिलता है तो मैं पूरा पहाड़ को पूजू। ऐसे कई धर्मशास्त्रों में तो प्रमाण दिया है, लेकिन समय साथ नहीं देता। लेकिन आप, मैं और आगे एक बात रखती हूँ कि आप एक पारब्रह्म परमात्मा की पहचान कर लो तो ज्यादा से ज्यादा अच्छा है। मैं तो कोई मत मतांतरों में या अनेक देवी देवता या भगवान अवतारों की पूजा करो, ये मेरे लिए वास्तव में तो दुखदायक है, लेकिन अभी तो मैं कैसे आपको सीधे तो मैं बोल तो दिया ऐसे तो शुद्ध शब्दों में, लेकिन आपको दुख ना लगे, आपको कदाचित ये कटु वचन लगेगा, लेकिन मैं सत्य कहने से कभी भी डरती नहीं हूं। मैंने धर्मशास्त्रों से आपको प्रमाण देकर बताया है, मैंने अपनी घर की बात नहीं ली है। तो आप सबको छोड़कर, क्योंकि मैंने परसों भी बताया था कि नारायण तक का, नारायण नारायण हम बोलते हैं ना, नारायण तक का जगत जो नश्वर संसार पूरा बना है वो एक दिन महाप्रलय में नाश हो जाएगा, तो आपके जीव का ठिकाना कहाँ रहेगा? इसलिए आप नारायण की भक्ति करोगे तो भी एक दिन आपका ठिकाना कहाँ तक रहेगा? जहां तक, जब तक ये नारायण रहेगा तब तक आपका ठिकाना रहेगा। जो आप ब्रह्मा विष्णु महेश की भक्ति करेंगे तो जहां तक, जब तक ये वैकुंठ रहेगा, चौदहवां लोक, तब तक आपका ठिकाना रहेगा। और कोई देवी देवता की भक्ति कर रहे तो कहाँ तक ठिकाना रहेगा आपका जीव का?
स्वर्ग तक ठिकाना रहेगा। और महाप्रलय में भागवत के आधार पर बताया गया है कि जब नैमितिक प्रलय होता है तब स्वर्ग तक का सब कुछ नाश हो जाता है। भागवत के आधार पर सुंदर साथ जी, वाणी की बात तो मैं आगे बताऊंगी। भागवत में बताया कि नैमितिक प्रलय में स्वर्ग तक का नाश हो जाता है, तो देवी देवता नारायण नहीं बचेंगे तो आपके जीव को मुक्ति कौन देगा और आपके जीव का कहाँ ठिकाना रहेगा? आप सोचिए, ये आत्म का सौदा है, ये जीव का सौदा है, ये कोई शरीर का सौदा नहीं है। तो आप ध्यान से सुनिए, नारायण तक सब नाश हो जाएगा। नारायण से परे जो बेहद में पहुंचने वाले महापुरुष, जो कोई भगवान अवतार पहुंचे, उसका नाम मैंने परसों भी लिया था, सुखदेव, शनकादिक, कबीर, शिव, महाविष्णु, रहीम, रसखान, मीरा, ऐसे जो महापुरुष, वल्लभाचार्य जी, चैतन्य महाप्रभु जो पार पहुंचे, वो बेहद में पहुंचे, अक्षर में पहुंचे। कहां पहुंचे? अक्षर में। वो भी प्रतिबिंब लीला में पहुंचे। असल लीला जहां हमारी अखंड हुई वो उसमें हम आगे जाएंगे, तो वो लीला का पार वो भी नहीं पाए। और उसके आगे जो हमारी लीला हुई वो अखंड हुई, और उसके आगे अक्षर का ठिकाना आता है, और उसके आगे अक्षरातीत दिव्य परमधाम आया है। तो सुंदर साथ जी, हे प्राणाधार आत्माएं, आप सभी ये दिव्य ब्रह्मपुर पूर्ण ब्रह्म परमात्मा के बारे में आप जानिए। आपको जानने की इच्छा हो तो Nijanand संप्रदाय में ये तारतम ब्रह्मवाणी, कुलजमवाणी, स्वरूप साहेब जो पांचवा स्वसंवेद कहा गया है वो आ चुका है 400 साल पहले। और Nijanand संप्रदाय के सुंदर साथ जिसको बोलते हैं, आपके सब एरिया में कहीं कहीं सुंदर साथ हो गए, उसके घर पे भी वाणी होगी। और जो वहाँ आपको समझने में टीका या वाणी ना मिले तो मेरे घर पे, मेरे को तो सब लगभग आज 3-4 दिन से सुन रहे हो तो आप पहचानते होगे, मेरे घर में सब साहित्य, सब टीकाएं, सब छोटी बड़ी बुकें, नानी छोटी छोटी किताबें मेरे घर में भी रहती है कि एक पार ब्रह्म कौन है, एक पूर्ण ब्रह्म परमात्मा कौन है, जिसकी भक्ति करने के बाद बार बार जन्मना और बार बार मरना, ये आवागमन के चक्कर मिट जाते। तो प्राणाधार आत्माएं, मैंने आज सबको और सबका आधार और सबको माध्यम बनाकर आज इतनी बातें रखी है। और कल की जो बातें मैंने बोल दिया, जहां बात हमारी अधूरी रह गई कि यहाँ बैठने के बाद धनी ने अंदर से दिल को मोड़ दिया, तो पहले मैंने Prannath जी की वाणी के आधार पर जाहिर किया। जो व्रज लीला का पूरा वर्णन श्री Prannath जी ने वाणी के आधार पर जाहिर किया है, वाणी के माध्यम से जाहिर किया है, वो कल हमने जाहिर किया। आज भागवत के आधार पर सुंदर साथ जी जो बताया है कि श्री कृष्ण जी का जन्म कहाँ हुआ, ये तो भागवत में भी बताया, मथुरा में देवकी के गर्भ से, जहां कंस और जो राक्षसों को पूरी मथुरा, जहां देवकी और वसुदेव मथुरा में कारागृह में जो उसके गर्भ से जन्म हुआ, ये लीला हमने कल देखी। उसके बाद वसुदेव जब शून्य में लेकर कहाँ गए? गोकुल। और यहाँ कौन कौन सी शक्ति आई थी, ये बात हम जोड़ दे फिर हम आगे बढ़े। कौन कौन सी शक्ति मथुरा में आई थी? जेल में, कारागृह में? विष्णु भगवान के जीव और गौलोक की, मैंने कल भी बताया था, अक्षरातीत कभी भी जन्म नहीं लेते, उसकी शक्ति आएगी लेकिन यहां नहीं आएगी, मथुरा में नहीं आएगी, वो कहाँ आएगी? गोकुल में जाकर आएगी। तो दो शक्ति आई और सुन में लेकर वसुदेव जैसे ताला बंधन, जब ताला लगा था ने, ताला खुला और जब बाहर निकले तो क्यों खुला सुंदर साजी ताला? पार की शक्ति आई, मैंने कल भेद खोले थे कि गौलोक की शक्ति आई, जिसको पुष्टि मार्ग संप्रदाय आराध्य इष्ट कृष्ण तत्व को मानकर जो सुंदर साथ जी सेवा करते आ रहे हैं, वो शक्ति जब पार की गौलोक की आई तब ताला बंधन खुल गए और वसुदेव बाहर निकले। और जब गोकुल में पहुंचे, ये हमने थोड़ी लिंक जोड़ी, ये थोड़ी चैनल जोड़ी, क्योंकि आगे की लीला हम भागवत के आधार पर समझेंगे। भागवत में ये नहीं बताया है, शक्ति का भेद भागवत में नहीं बताया है सुंदर साथ जी, Prannath जी की वाणी में बताया है। उसमें सिर्फ श्री हरि, उसमें सिर्फ श्री हरि विष्णु भगवान के अवतार वाली शक्ति का नाम बताया है। पारब्रह्म किया जरूर, लेकिन शक्ति का स्पष्टीकरण भागवत में नहीं हुआ है। किसने बताया है? Prannath जी की वाणी ने बताया। फिर जब गोकुल में गए तो और दो शक्ति आई। कौन कौन सी शक्ति आई? अक्षर की आत्म और राज्य के जोश और आवेश, और दो शक्ति आई ना। मूल सूरत अक्षर की जे दिन चाहे देखो, प्रेम सने सो सूरत धनी को ले आवेश नंद घर कियो नंदघर बोला ने, मथुरा में नहीं किया ने। चार शक्ति आ गई, सिराज जी को जो आवेश, अक्षर की आत्म, विष्णु के जीव और गौलों की शक्ति। चार शक्ति जब गोकुल में आ गई, कल हमने देखा जैसे एक जल से मछली अलग होती है बिछुड़ते समय, बिछुड़ते समय कैसे अलग होती है वो, उसको निकालो तो वर्णन कर पाएगी। ऐसे हम श्रीराज जी के चरणों से, मूल मिलावे से, परात्म से हमारी आत्मा धाम धनी के चरणों से बिछुड़कर कहाँ आई, कहाँ आई सुंदर सा जी? गोकुल में, ब्रजमंडल में उतरी। कितनी सुरताएं उतरी? बारह हजार ब्रह्मात्माएं और चौबीस हजार कुमारिकाएं ईश्वरी सृष्टियां उतरी। और बारह हजार ब्रह्मात्माएं किस तन में उतरी? बड़ी बड़ी जो गोपिकाएं थी ब्रजबधु, उस तन में जो देखो वहां भी तन का आधार लिया ने, शक्ति सिर्फ आई ने, क्या मूल तन है? इसलिए मैंने पहले यह स्पष्टीकरण कर दिया। कौन आता है परमधाम से? सिर्फ शक्ति आती है। नाम किसका पड़ता है भूलना मत, किसका पड़ता है? तन का पड़ता है सुंदर साथ जी। फिर चौबीस हजार कुमारिकाएं और बारह हजार ब्रह्मात्मा की लीला जब प्रारंभ हुई, एक एक अंग में उमंग भरकर कैसे बधावा लेकर आई, बधाई लेकर आई नंद जी के घेर, आनंद मंगल पूरा ब्रजमंडल उत्सव मनाया जा रहा है। और वहां पहुंचने के बाद जब यह शक्ति पहुंची तभी शिव जी को पता लगा। किसको पता लगा? यह वर्णन सुंदर साथ जी भागवत में बताया गया। कहां बताया गया है? भागवत में बताया गया कि शिव जी को पता लगा। यहां मैं रहस्य खोलूंगी, ध्यान दीजिए। यहां शिव जी क्यों दर्शन करने के लिए आए भाई? क्यों शिव जी आए दर्शन करने के लिए? भाई सतयुग से अवतार तो आते थे और जाते थे। इस बार अट्ठाईस में कलयुग में, इस पे पहले सत्ताईस बार ये चौकड़ी बीत चुकी। समझ गए? मैंने पहले दिन ही बताया था। सातवें मनवंतर की छह मनवंतर पहले बीत चुके हैं, सातवें मनवंतर की सत्ताईस चौकड़ी बीत चुकी है, अट्ठाईसवीं चौकड़ी के द्वापर आ गए। मैंने पहले दिन भी बताया था। ऐसे तो कई अवतार हो गए, शिव जी कभी भी नहीं आए। इस बार क्यों आए? क्योंकि क्यों शिव जी नहीं आते थे यह भी मैं बताती हूं भेद आपको। जो बार बार आते थे अवतार इस ब्रह्मांड में, विष्णु भगवान के जीव के जो यहाँ आने वाले अवतार, वो अवतार में अक्षरातीत, फिर ध्यान दीजिए, अक्षरातीत पार ब्रह्म पूर्ण ब्रह्म श्री Prannath की आवेश शक्ति, श्री राज्य की आवेश शक्ति कभी भी आई नहीं थी। बार बार विष्णु के जीव आते थे चौबीस अवतारों में, इसलिए कभी भी शिव जी दर्शन करने के लिए नहीं आए, क्योंकि पार से शक्ति आई इसलिए शिव जी आए। उसका मैं प्रमाण दूंगी, प्रमाण के बिना मान लेना नहीं मेरी बात को। अयोध्या कांड रामायण में बताया, नेति नेति कहे वेद निरूपा, निजानंदा निरूपाधि अनुपा, शंभु विरंची विष्णु भगवाना, उपजत ही अंशु बहुविध नाना। किसका प्रमाण है? वाणी का तो नहीं है ना। धामधनी ने बोला ना कि लाखों वेद कतेब में हुक में लाखों लिखे निशान बताया ना। धामधनी ने वेद कतेब में उसके हुक्म से लाखों निशान लिखवाए ने, जो उसका प्रमाण देकर वेद कतेब या शास्त्रों का प्रमाण देकर लोगों को समझाएंगे, संसार की आत्माओं को तभी पता लगेगा ना, संसार में जीवों को कैसे मानेंगे लोग। हमारी साक्षी शास्त्रों में आई ने, उसका प्रमाण देंगे तभी तो मानेंगे कि ये वाणी सच्ची है। कैसे मानेंगे वो लोग? बताया कि नेति नेति कहे वेद निरूपा, जिसको वेद न इति न इति अगम निगम कहकर वापस लौट गए। ये शब्द वेद में नहीं आए, उपनिषद में आए। वेद में न इति न इति शब्द नहीं है, उपनिषद में ये शब्द आए न इति न इति। वो उसका जो अखंड की जो बात है वो नहीं जान पाए कि ऊपर क्या है तो है अखंड में उसको एक ठंडक मिल रही है, लेकिन शीतलता मिल रही है, लेकिन है क्या वो वेद जान नहीं पाए ब्रह्म के बारे में। तीसरे चरण में बताया कि शंभु निजानंदा निरुपाधि अनुपा, उस ब्रह्म, कौन ब्रह्म, कौन ब्रह्म? निजानंदम बोलते हैं ना, निजा संप्रदाय पद्धति में बोलते हैं ना, मैं आनंद के स्वरूप कौन है? श्यामा महारानी। आनंद कहां से प्रकट होता है? प्रेम से। प्रेम के स्वरूप कौन है? मैं आगे ले जाऊंगी। आनंद कैसे प्रकट हुआ बताओ। मैं यहां मैं बात कर रही हूं आपको राज्य की कर रही हूं ने, राज्य की बात में क्या अंदर से निस्तृत हो रहा है, क्या प्रवाहित हो रहा है? प्रेम।
तो मैं यहाँ से जो बात प्रेम की कर रही हूँ तो आपको क्या प्रकट हो रहा है? आनंद। क्या रस मिल रहा है? आनंद। तो मूल स्तोत्र कौन है? राज्य। राज्य इश्क के सागर है, राज्य इश्क के सागर है। तो राज्य के अंदर क्या प्रकट हुआ? प्रेम। तो ये कौन है प्रेम? राज्य के अंदर प्रेम प्रकट हुआ। प्रेम में से कौन प्रकट हुआ? आनंद। तो आनंद स्वरूपा कौन है? श्यामा। और श्यामा के अंग कौन है? श्यामा जी का अंग हो सुंदर साथ। तो आनंद स्वरूपा और कौन है? ये सभी सुंदर साथ है ने। तो प्रेम से क्या प्रकट हुआ? आनंद हुआ ने। तो Nijanand बोला ने, Satguru को क्या बोला? Satguru ब्रह्मा नंद है। कौन है Satguru हमारे? ब्रह्म के आनंद स्वरूप श्यामा बोलते हैं ना, मैं संप्रदाय पद्धति में हम आगे समझेंगे। तो आनंद प्रेम से प्रकट हुआ ने। तो आनंद के स्वरूप, प्रेम के स्वरूप Veda ओं ने बोला, उपनिषदों ने बोला कि उसकी कोई उपाधि, उसका कोई खिताब नहीं है, उसको हम पार नहीं पाते। किसने बोला? और आगे ब्रह्मा विष्णु महेश ने बोला, विष्णु के जीव बार बार अवतारों में आते हैं। तो रामायण जब लिखाई, लिख गई, तब क्या युग था? त्रेता। तो राम ने क्या कहा? मैं राम मतलब विष्णु के जीव इस बार राम बनकर आया हूं और मेरे ही शिव और मेरे ही ब्रह्मा जी, हम तीनों ब्रह्मा विष्णु और महेश तीनों बार बार ये सृष्टि की जब रचना होती तो बार बार जैसे सागर के किनारे पानी के बुलबुले कितने उठते हैं और पल में लय हो जाते हैं, ऐसे बार बार ये महाप्रलय एक बार सृष्टि का हो जाता, फिर सृष्टि पैदा होती। तब जब सृष्टि पैदा होती तब मैं राम विष्णु वाला जीव वाला, मैं शिव और ब्रह्मा जी तीनों बार बार बुलबुले की तरह आते हैं, फिर इस ब्रह्मांड के अंदर लीला करके फिर चले जाते हैं। तो हम भी हजारों बार जन्मते हैं और हम भी हजारों बार मरते हैं। हमारे से मुक्ति नहीं होगी, हम आपको मुक्ति नहीं दे पाएंगे। ये कहाँ बताया? रामायण में। कहाँ बताया? रामायण में। सुंदर साथ जी, शिव भी अंदर आ गए क्या या नहीं आए? आ गए ने। तो शिव इस बार क्यों दर्शन करने के लिए आए?
उसको पता लग गया कि जिसकी मैं समाधि लगा रहा हूं, हजारों हजारों साल से माहेश्वर तंत्र में बताया, पुराण संहिता में भी बताया कि शिव जी कई कई बार बीस बीस साल तक की समाधि लगाते थे, कई कई बार पांच पांच हजार साल की समाधि लगाते थे। जब समाधि टूटती थी कैलाश पर्वत पर, जब समाधि टूटती थी कई बार कैलाश पर्वत पर, तो एक बार पार्वती जी ने देख लिया और पार्वती जी ने पूछा, ऐसे तो एक बार हिमालय की दिकरी लड़की भी बनकर आए थे, पुत्री भी बनकर आए थे, कौन? एक बार शिव जी की पत्नी पार्वती जी और एक बार दक्ष की पुत्री सती भी बनकर आए थे और एक बार हिमालय की पुत्री पार्वती भी बनकर आए। तो बार बार आना, माहेश्वर तंत्र में यह लिखा है, किसमें लिखा है? माहेश्वर तंत्र पुराण संहिता में कि मैं बार बार आती हूं, बार बार जाती हूं। ये कौन बोल रहा है? पार्वती जी। कौन बोल रही है? पार्वती जी। पार्वती जी ने शिव से पूछा कि शिव जी, मेरे को बार बार जन्मना और बार बार मरना नहीं है, तो आप मेरे को बता दीजिए कि जीव को अखंड मुक्ति कहाँ मिलेगी। आप इस बात पर विचार कीजिए, भागवत में शुकदेव मुनि ने शिव जी का दर्शन का क्यों लिखा, मैं इस बात पर विस्तार से जा रही हूं। शिव जी महेश्वर तंत्र में उमा को बता रहे, पार्वती जी को बता रहे। पार्वती जी ने पूछा कि मेरे को बार बार जन्मना मरना नहीं है, मैं एक बार हिमालय की पुत्री बनकर आऊं, एक बार दक्ष की पुत्री बनकर आऊं, तो बार बार जन्मना मरना नहीं है, मेरे को अखंड मुक्ति का स्थान बता दीजिए स्वामी। तब शिव जी ने बोला, उमा, कोई जगह ऐसा लिखा कि बीस हजार साल की दिव्य समाधि टूटी, उसके बाद अब कोई सुन जाते ना कोई लोग अमरनाथ की गुफा में, अभी आषाढ़ महीने में वहां जो एक बर्फ की लिंग होगी, वहां दर्शन के लिए सब जाते। वहां शिव जी उस जगह पार्वती जी को बताया कि उमा, हे पार्वती, मैं जो आपको जो एक अखंड की बात, बेहद की बात बताने जा रही हूं, क्या बताने जा रहे हैं शिव जी? हे उमा, हे पार्वती जी, आज मैं आपको जो अखंड की बात बताने जा रहा हूं वो किसी को मत कहना। तब पार्वती जी ने बोला, कि किसको ना कहूँ, आप मेरे को स्पष्ट कीजिए ने। तब उसने बोला कि संसार के जीव तो दूरी की बात रही, लेकिन आपके पुत्र कार्तिक और गणेश है ना, सुनना आप ध्यान से, आपके पुत्र कार्तिक और गणेश है, उसको भी मत बताना। और आगे बताया कि पार्वती जी, मैं अखंड बेहद की बात बताने जा रहा हूं। आसपास में जो निर्जन वन है हिमालय में, आज लोग जहां जाते हैं, निर्जन जो वन है उसमें कोई पशु पक्षी या कीट पतंग रहने नहीं चाहिए, क्योंकि ये बेहद अखंड की कृष्ण तत्व की बात बताने जा रहा हूं, वो सुन भी ना सके। प्राणदा सुंदर साथ जी विचार कीजिए कि शिव जी पार्वती जी को नहीं बता सके सिर्फ बेहद की बात, दिव्य परमधाम की नहीं, कि वो नहीं सुन पाएंगे, क्योंकि हद के जीव उसके अंदर इतनी सक्षमता नहीं है। जब शिव जी पार्वती जी को बताने लगे तब आसपास में किसी को रहने नहीं दिया, सबको उड़ा दिया। और जो एक तोते के बच्चे, छोटे से बच्चे थे, उसको बोलते हैं क्या, गुजराती में क्या बोलते हैं, पोपट बोलते हैं ना। तो तोते उसके छोटे बच्चे ने अभी अभी घोंसले में अभी अभी बोन हुआ था, छोटे ही बच्चे थे, तो उसने सुन लिया। और वो शिव जी को जब पता लगा, कब लगा कि हद की बात चालू रही तब तक तो पार्वती जी सुनती रही, जब बेहद की बातें आई तो पार्वती जी को नींद आ गई, वो सुन नहीं पाए। तोते के छोटे बच्चे ने सुन लिया और शिव जी को पता लगा, आंख खुली तो पार्वती जी को नींद आ गई थी। देखा तो तोते के बच्चे ने सुन लिया, उसके पीछे दौड़ कर गए। कहाँ तक गए, वो किसके गर्भ में समा गए, व्यास मुनि के पत्नी के गर्भ में वो समा गए। और सत्रह साल के बाद उसने जन्म लिया और वो सुखदेव मुनि से नाम से जाना जाता है। तो विचार कीजिए सुंदर साथ जी, वो बात पार्वती जी नहीं सुन पाई और शिव जी नहीं कह पाते थे, वो बात आज पांच दिन से आप सुनते आ रहे हो। वो तो सिर्फ बेहद की बात थी, आप तो दिव्य परम धाम की और भी आगे सुनेंगे, अभी पंद्रह दिन तक लगातार और भी आगे सुनेंगे। वो बात शिव जी नहीं कह पाए पार्वती जी को, यही बात सिर्फ बेहद की थी, अक्षर की थी। और मैं आगे बताऊं, वही शिव जी उसके भक्त यहाँ के नरसिंह मेहता थे। कौन थे? यहाँ के जूनागढ़ के नरसिंह मेहता। अभी नरसिंह मेहता की बात मैंने आधी छोड़ी ने। वो नरसिंह मेहता पहले शिव जी के भक्त थे।
जब उसने भक्ति करते करते जब पूर्णता प्राप्त की, शिव जी ने दर्शन दिया, फिर पूछा कि मांगो नरसी, आप मांगिए। तब नरसी मेहता ने यह मांगा, हे भगवान, हे प्रभु, हे शिव, मेरे को आप जिस लीला का आप दर्शन कर रहे हो, जिसकी समाधि में बैठे हो, जिसका ध्यान कर रहे हो, उस लीला का मेरे को दर्शन कराइए। किसने बोला? नरसी मेहता ने बोला, मेरे को कुछ नहीं चाहिए, मेरे को जिस लीला का, जिसका ध्यान कर रहे हो, उस लीला का मेरे को दर्शन कराइए। तो विचार कीजिए सुंदर साथ जी, नरसी मेहता ने और कुछ नहीं मांगा, किस क्या मांगा? जिसका ध्यान कर रहे हो उसका मेरे को बता दीजिए। तब नरसी मेहता को शिव जी ने अखंड ब्रज और रास का जो ध्यान कर रहे थे, कृष्ण तत्व का, यही बात बताई नरसी मेहता को। उसके बाद नरसी मेहता शिव भक्त पहले था और उसके बाद वो कृष्ण भक्त हुए। उसको पता लगा कि मैं जिसको आराध्य इष्ट रूप में जिसकी भक्ति कर रहा हूं, किसी के ध्यान में बैठा है, तो मैं सीधी भक्ति उसकी क्यों न करूं। तो मैं आज सब आत्माओं को बार बार एक नम्र निवेदन या नम्र प्रार्थना या नम्र प्रणाम करके कह रही हूं कि आप एक ही पूर्ण परमात्मा की पहचान कर लो तो बहुत अच्छा है। कदाचित मान लो अभी थोड़ी थोड़ी सुगंधी है, थोड़े दिन में राजी, मैं तो यही आशा करूंगी कि अंतिम में कई आत्माओं को यह सुगंधी मिले, ज्ञान का प्रकाश हो, ज्ञान की ज्योति जले और, और जिज्ञासा आपके अंदर एक परमात्मा के बारे में जानने की जिज्ञासा पैदा हो, ऐसी शुभकामना, ऐसी मंगल कामना मैं करती हूँ, क्योंकि इसके लिए मैंने एक घंटे पूरे ले लिए हैं। आज राज जी ने पता नहीं क्या बात को कहाँ जोड़ दी, लेना तो, तो भागवत की ही बात, लेकिन भागवत के आधार पर जो बात लेनी थी उसमें मैंने शिव जी की बात जो आधी छोड़ी, क्योंकि भागवत में शिव जी, ब्रह्मा जी, विष्णु जी, ऐसे कई राजाओं का वर्णन आते हैं, कृष्ण का वर्णन आते हैं, लेकिन वो तत्व को जानते नहीं है कि ये तत्व कहाँ का है और ये तत्व कहाँ पर लीला कर रहा है, ये अखंड ब्रह्म कहाँ पर रह रहा है, ये अखंड तत्व गौलोक कहाँ पर है, वहाँ कैसी लीला हो रही है। ये लीला के बारे में हम आगे विस्तार से जानेंगे, लेकिन हमारी बात आधी वहां रह गई। प्राणधार आत्माएं, मैं इसलिए इतनी बातें ज्यादा से ज्यादा विस्तार कर रही हूँ क्योंकि यहाँ सिर्फ सुंदर साथ नहीं है, पांच दिन से और आसपास के पड़ोस से, मोहल्लों से और आत्माएं भी आती है। ये सभी हमारी आत्माएं तो है, हमारे सुंदर साथ तो है। ये बेचारे को अभी पता नहीं है कि परमात्मा कौन है, तो उसको भी थोड़ी सुगंधी मिले। हम तो बस परंपरा से 400 साल से ये वित्त की घटना तो सुनते ही आ रहे हैं, और भी सुने जितना उसके हुक्म से बताएंगे। लेकिन आज कल मैंने एक सुंदर स्वार्थ को यह भी बोला था कि सबका यही भाव रहता है कि दीदी एक परमात्मा कौन है, इसके बारे में भी थोड़ी थोड़ी बात लेना। तो आज धामधनी ने थोड़ी भागवत के आधार पर बात चली, तो मैंने सोचा कि यहाँ ही ये बात रख लूँ, और धामधनी के हुक्म से बात निकल भी आई तो राज जी ने रख ली, मेरे को पता भी नहीं था। तो सुंदर साथ जी भागवत के आधार पर शिव जी दर्शन करने के लिए क्यों आए, अभी मैंने बात आधी छोड़ी कि बार बार अवतार तो आते थे जाते, सब भेद समझिए ने, जो तफावत है भेद है आप समझिए। इस बार अक्षरातीत पार ब्रह्म पूर्ण ब्रह्म परमात्मा की आवेश शक्ति आई, इसलिए शिव जी दर्शन करने के लिए आए। और शिव जी पूरे शरीर पर, पूरे अपने बॉडी पर भभूति, जिसको हम राख, हिंदी में भी उसको राखी बोलते हैं, मिट्टी लगाकर आए, ऐसे गले में सर्प, उसका भी एक आलंकारिक वर्णन है। ये तो रूपक माध्यम से, अलंकार, आलंकारिक माध्यम से यह वर्णन किया है। वास्तव में शिव जी की ऐसी वेशभूषा नहीं है। गले में सर्प क्या है, सिर पर चंद्रमा क्यों है, यहाँ तीसरा नेत्र क्यों है, और जो भभूति लगाई है वो क्या है, और जो ध्यान हम सीख सुनते आ रहे हैं ना अभी तक बहुत सालों से कि नीलकंठ कंठ में, नीलकंठ की हम बात सुनते आ रहे हैं, नीलकंठ वर्णी स्वामीनारायण संप्रदाय में जो पहला ही नीलकंठ वर्णी हुए ने, उसमें भी एक बात आती है, क्योंकि जो विष निकला चौदह रत्न में देवासुर संग्राम हुआ ना, मैंने पहले दिन बात रखी थी, बहुत बड़ी विस्तार से रखी थी कि देवासुर संग्राम के बाद बलि राजा पाताल में चले गए और बाणासुर के राज्य, बाणासुर के हाथ में राज्य व्यवस्था आ गई। वो जो जब देवासुर संग्राम हुआ, देवासुर संग्राम में चौदह रत्न जब वासुकी नाग से जो समुद्र का मंथन किया तो चौदहवा रत्न अमृत निकला, निकले, उसमें एक विष भी निकला था। तो विष किसने पिया? शिव जी ने। वो गले में, तो उस लिए उसको नीलकंठ वर्णी बोलते हैं। नीलकंठ तो गले में सांप और विष, और आज हम शिवरात्रि के दिन सब मैं देखती हूँ, सब मंदिरों में जाते हैं। और मंदिरों से मेरी सास भी पहले लेके आती थी घर में, लेकिन दस बारह साल से बंद हो गई। जब राज्य की पहचान हुई ना उसको, धामधनी की पहचान हुई, तो वो भी वो क्या बोलते हैं उसको, भांग, नशा वाली, वो नशा आता ना मस्ती में झूमते, तो सब समझते आ रहे कि भाई शिव जी भांग पीते थे, वो नशे उससे नशे चढ़ते ना, उसके अंदर एक मस्ती चढ़ती, तो वहां से। लेकिन वो नशा जो भांग क्या है, सर्प क्या है, सिर पर चंद्रमा क्या है, ये तीसरा नेत्र क्या है, भभूति क्या है, समाधि क्यों लगा रहे, ये सब बातें वास्तविकता कोई अलग है। और रूपक अलंकार माध्यम से शिव जी की ऐसी वेशभूषा शास्त्रों में लिख ली और दुनिया के मानव मान भी लिया, और ऐसे रूप में दुनिया के लोग उसको देखते हैं। और हर शिवरात्रि में वो भांग भी, अरे भाई शिव जी वो नशे क्यों करे, वो तो ध्यान के नशे में डूबे। बोलो सी, किस नशे में डूबे शिव जी? ध्यान के नशे में। उसको ऐसा नशा चढ़ा हुआ है कि उसको संसार का पता ही नहीं है। मैंने अभी बताया बीस बीस हजार साल समाधि लगते हैं, कई कई बार पांच पांच हजार साल। आप बीस सेकंड भी स्थिर नहीं रह पाते। बीस मिनट में एक को ऐसे शांति से बैठने नहीं देखा, अभी नहीं देखा किसी को मैंने बीस मिनट शांति से बैठ के नहीं देखा। देखो शिव जी, आज हम इसको कहाँ समान, किसके समान सेम करते हैं सुंदर साथ जी, कि ये तो हद के जीव है, लेको, लेकिन कितने साल की समाधि लगाते, उसकी बराबरी में हम आएंगे। हमारे जीव आत्मा का तो छोड़ो, वो तो परमधाम से आएगी, आएगी, आई है और जाएगी, लेकिन हमारे जीव उसकी बराबरी के पास एक बार तोल नाप करो, आप तोल नाप करो कि शिव जी के बराबरी आप पांच मिनट शांति से बैठ पाओगे क्या? तो उसके जीव उत्तम या हमारे जीव? दावा उसने बढ़ा लिया या हमने? बोलिए। अरे दावा किसने बढ़ा लिया? अभी मैंने भी बोल दिया ने कि शिव जी तो बेहद में है, हम तो, अरे हम तो, हम तो परम।
इससे पहले मैं क्या बताया कि उसके गुणों की पूजा करो। तो शिव जी के अंदर जो जितने गुण है, ऐसे समाधि लगाने के, संसार को ठोकर लगा दी, ऐसे ब्रह्मचारी निर्विकारी है योगेश्वर शिव जी को कहा है, ऐसे गुण है हमारे अंदर। ऐसा गुण पहले कौन किसके अंदर होना चाहिए? किसके अंदर होना चाहिए सुंदर सा जी? ये चर्चा है, ये वितक है। वितक कोई देवचंद्र जी की मैंने तम, तुमने कह दी, मेहराज की कह दी, कल मैंने चिंतामणि की कह दी, परसों लालदासी की कह दी, उसके दिन समाप्ति कर दी, वितक खत्म। क्या वितक वितक करने का कोई घटनाक्रम है क्या? वितक 400 साल से पूरी होती रही है, हम पूरे हुए 400 साल में 400 बार हमने समाप्ति कर ली। हमने हमारी दिल की कितनी बार हुई पूर्ण समाप्ति? हम पूर्ण हुए। मैं परसों भी बताता, सुखदेव मुनि के पास हमारे जीव को खड़ा कीजिए, क्या सुखदेव मुनि की बराबरी हमारे जीव का तोलना आप कर सकेंगे? कर सकेंगे क्या? अरे मीराबाई को तो देखो ना, चलो वो तो और आगे के जीव है, मीराबाई देखो ना, नरसिंह मेहता देखो ना। हमारे घर में प्रसंग होता ना, या हमारे घर में छोटे मोटे कोई कार्य होते, या कोई आज कोई काम में शाम को छह बजे के बाद जाना है, पांच बजे से हमारा ध्यान कहाँ चला गया? तो मीराबाई का विष का प्याला कृष्ण तत्व जो जिसने लीला की उस टाइम पे गौलों की, वो कृष्ण उसका विष का प्याला पी ले राणा का दिया हुआ, और हमारा विष का प्याला क्या हमको पिला दे? मैं गलत हूं या आप हो? मैं गलत बोल रही हूं या आप हो? जो मीराबाई का राणा ने दिया हुआ विष का प्याला वो कौन पी लेते थे और अमृत बनाकर किसको पिलाते थे? मीरा को ने। तो हम रात दिन 24 आवर 24 घंटे हम पूरा दिन संसार के विष के प्याले पीते रहते हैं, हमारा क्यों कम नहीं होता? क्यों हमारे बालाजी नहीं अमृत बनाकर पिलाते? क्योंकि जो मीराबाई जिस राह पर चली, मीराबाई ने जो मार्ग अपनाया, मीराबाई ने संसार से ठोकर लगा दी। क्या मीराबाई ने बोला बताइएगा? इस तरफ नहीं इस तरफ कोई बताएगा मीराबाई ने क्या बोला? मेरो तो गिरधर और दूजो ना। हम क्या बोलेंगे? आप मत बोलिए। हम क्या बोलते हैं? मेरा तो संसार परिवार और घर और मेरा दूजा हम क्या बोलेंगे सुंदर साथ जी? सिर्फ मीराबाई की बात मैं कर रही हूं। हम क्या बोलेंगे? हमारा तो कुटुंब परिवार, बोलिए, रिश्ता, बाल बच्चे, पति, ये सब हमारे, और तू एक, तू वहां रहे। मैं कहते हैं ना सुंदर साथ जी, हमारा पहला कौन है? मैं कल रो रो के बताया था, परसों भी बताया था। मीरा ने ठोकर लगा दी ना सबको। मैं ये नहीं कह रही हूं कि घर में जाके आज छह बजे के बाद घर परिवार को छोड़ देना, मैं ये नहीं कह रही, रखना। मैं ये कह रही हूं कि इतनी आसक्ति, इतना लगाव, इतना मोह उसके साथ मत कीजिए। एक प्रीतम, एक Prannath, एक अक्षरातीत के साथ पहली प्राथमिकता किसको दीजिए? प्रथम मीराबाई ने सब ठोकर लगा दी, एक ही गिरधर गोपाल, दूजो न मेरो कोई, हमारा तो सब हमारा बनता है। एक अक्षरातीत तो जब याद आए तभी हमारा बनता है। चौबीस घंटे में एक घंटे के लिए कभी बने तो बने, वो मेरा तो नहीं बनता है। कई बार तो मैं भूल जाती हूँ तो नहीं भी याद रहती तो नहीं मैं कर पाती हूँ राज जी की सेवा पूजा ध्यान जो भी पठन नहीं होता है मेरे से कई बार। तो ये उस दिन तो मेरा छूट गया ने। मीराबाई ने क्या किया? देखो, बेहद की भक्ति, परमधाम की भक्ति नहीं, बेहद की भक्ति। और क्या किया? एक मेरो गोपाल और दूजो न कोई। हमारे दिल में सबका स्थान है। वाला जी तो, वाला जी का तो चौबीस घंटे में कई बार थोड़ी वो, वो लोगों को थोड़ा इधर करे तभी थोड़ी देर के लिए स्थान होता, ये उस तरफ करे तो नहीं तो, तो इसलिए इतने देर के लिए भी होता नहीं है। सुंदर साथ जी, बात बहुत गहरी है, सोचना कि हम पूरा दिन अंदर किसको बिठा रहे, किसका मेला कर रहे और कितने देर के लिए हम राज जी को अंदर बिठा रहे। रोज हम बोलते तो है तुम दुल्हा और ना जानो, लेकिन बात बदल देना, तुम दुल्हा नहीं, तुम दुल्हा कौन, ये दुल्हा मेरा नहीं है। और सब बात मैं जानती हूँ, संसार की सब बात जानती हूँ, लेकिन तेरी बात मैं नहीं जानती हूँ। हम बोलते तो है सुंदर साथ जी, लेकिन हम ये, ये राह हम अपना नहीं सकते हैं, हम इस राह पर चल नहीं पाते हैं। ऐसे मीराबाई, ऐसे नरसिंह मेहता, देखो हरिजन, हमारी भाषा में गुजराती में हम बोलते हैं ना, जो दलित पक्ष कहते हैं उसको, उसमें जाकर भजन कीर्तन करते थे। घर में क्या था? घर में प्रसंग था ने? है? आज मैं आपको पूछूं तो आप कितना प्रसंग या व्यवहार का काम छोड़कर यहाँ आए हो? मैंने बोला ना छह बजे के बाद जाना हो तो अभी चार बजे से हमारी घड़ी की ओर ध्यान चली जाती ने, चली जाती ने सुंदर साथ जी। लेकिन नरसिंह मेहता ने कभी भी देखा संसार की ओर, रिश्ते की ओर, परिवार, तो वालो जी उसके वालो जी पहले वहां आए कि कहा, किसके पास गए वालो जी? उसके वालो जी उसके पास गए ने। तो हमारे धनी, हम तो उसके अंग है, हमारी तो निस्बत की भक्ति है। किसकी भक्ति है? एक अंग अंगी की है, हम तो उसके अंग है, हम उससे अलग ही नहीं है सुंदर साथ जी। हमारे धनी हमारे से एक पल अलग नहीं है, तो हमारे धनी हमसे अलग होते क्या? लेकिन जो संसार के संत मनीषी जन या महापुरुषों ने जो भक्ति करके बताई, उसकी पंक्ति में हम एक परसेंटेज खड़ा रह नहीं पाते सुंदर साथ जी। हमने दावा तो बहुत बड़ा ले लिया, नहीं सुखदेव की, नहीं सनकादिकों की। सनकादिक पांच साल में निकल गए एक बार ब्रह्म की खोज के लिए। ब्रह्मा जी के चार मानसी पुत्रे पुत्र सुंदर साथ जी, हम आज चालीस साल या पैंतालीस साल हो गए। मेरे को बताइए, एक घंटे के लिए हमारे पास, पास चर्चा सुनने के लिए टाइम नहीं है। मैं तीन दिन से बोलती आ रही हूँ कि हम बस कई बार एक रिश्ता या व्यवहार निभा देते हैं कि भाई यहाँ चर्चा चल रही है पंद्रह दिन की, तो चलो एक दिन हम निभा लेंगे। मैं तीन दिन से बोलती आ रही हूँ, लेकिन हमारे पास एक घंटे का टाइम नहीं है। वो किसने निभाया? वो पांच साल की उम्र में सनकादिक निकल गए। आज हमारी साठ साल, किसी की सत्तर साल, किसी की अस्सी साल हो गई। आज राज्य की ओर हम कितने आगे बढ़े। हम अपने अपने सब सुंदर साथ अपने दिल को तोले कि हम कहाँ पर खड़े हैं और कहाँ तक पहुँचना था इस जर्नी में और कब हम पहुँचेंगे। ये सब अपने आप को अपना न्याय कर ले। मेरा अधिकार आपका न्याय करने का नहीं है सुंदर साथ जी। तो ऐसे शिव जी दर्शन करने के लिए आए और उसने बोला कि यशोदा मैया, मेरे को आप लाला का, कृष्ण का दर्शन करवा दीजिए। माता ने बोला, अरे मेरा लाला इतना सुंदर, उस पर किसी की नजर ना लग जाए ने। मैं ऐसे वेशभूषा भयंकर लेकर आए शिव जी, बिहामणी डर डराने वाली, उसको मैं कैसे दर्शन कराऊं?
जो आसपास में गोपियां और भी खड़ी थी उसको बोला कि जाओ उसको रत्नों से भरा हुआ थाल देकर आओ, मैं लाला का दर्शन नहीं कराऊंगी। तो हीरो रत्नों से भरे हुए थाल दे दिया गोपिकाओं को। गोपिका लेकर गई शिव जी के पास। शिव जी ने बोला, अरे हीरे रत्ने का थाल मैं क्या करूं यहाँ का, मेरे को तो लाला का मुखार बिंद का दर्शन करना है। चलो माता जी, आपको थोड़ा डर है ना कि उसको नजर लग जाए तो मैं उसका मुखारविंद नहीं देखूंगा, लेकिन मेरे को चरण दिखा दीजिए ने उसका। क्या मांगा? चरण दिखा दीजिए। सुंदर साथ जी, आप तो कितने बड़े हो, मैं बाहर बाहर आपकी महिमा आपकी गरिमा बता रही हूं कि आप शिव जी से भी बड़े हो। बोलो श्री Prannath. किसके दर्शन के लिए शिव जी आए हैं? फिर माता जी ने काजल के यहाँ तिलक करके थोड़े से ऐसे, अ, मुंह तो, मुंह को तो लपेट दिया कपड़े से, और गोपी को बोला जाओ, और माता जी भी साथ में चली और बाहर लेकर आई। मुख नहीं दिखाया, सिर्फ चरण दिखाया। श्री Prannath जी ने वाणी में क्या बताया, मैं वाणी साथ में ही रखूंगी। ब्रह्म सृष्टि की प्रमाण दूंगी ने, ऐसे हमारी बात थोड़ी है। ब्रह्म सृष्टि की चरण रज खोज थके तय गुण, कौन तय गुण, कई विध करी तपस्या यो कहवत Veda वचन। कौन कहते हैं? Veda ओं के वचन कहते हैं कि तुम्हारी चरण रज, तुम्हारी चरण रज खोजने के लिए ब्रह्मा विष्णु और महेश सिर्फ वि-, विचार कीजिए कि लाला का चरण का दर्शन किया, मुखारबिंद का दर्शन ही नहीं कर पाए। ऐसा भागवत में भी वर्णन किया कि लाला का दर्शन के लिए शिव जी आए और आगे कौन आए, तो मैंने कल भी बताया था, पुतना आई। कौन आई? क्योंकि मामा कंस ने पहले से, मैंने बताया था ना, जब जेल में कारागृह में जन्म हुआ तब से पता था कि आठवें गर्भ से मेरा, आठवां गर्भ मेरा काल है, तो उसको एक अंदर से डर है सुंदर साथ जी। तो मामा ने खिलौना भेजना शुरू कर दिया कि भांजे के लिए खिलौना भेजू, लेकिन पता नहीं है कि खिलौना कितनी देर टिकेगा। कौन खिलौना? पुतना। पुतना कौन थी?
अगले जन्म में बलि राजा की कौन थी? बहन थी। जब वामन अवतार बनकर आए तो बलि राजा के घर में ही उसकी बहन रहती ने। मैंने बल, कल भी बताया था कि मैं प्रसंग पूरा बताऊंगी कल। जब वामन राजा आए, उसने विष्णु भगवान का रूप, रूप लेकर, विष्णु भगवान का ही जीव था ना वामन के अंदर भी, बार बार अवतार आते। बलि राजा के पास तीन कदम में, तीन चरण में तीन पैर रखे, तब कितना मांग लिया? पूरा मांग लिया था ने। उससे पहले, उससे पहले जब उसका सुंदर रूप वामन का देखा बलि राजा की बहन ने, तो इतनी मोहित हो गई, अंदर से एक भाव प्रकट हुआ बलि राजा की बहन के अंदर कि ऐसा सुंदर बालक, ऐसा सुंदर रूप मेरे गर्भ से तो जन्म नहीं ले पाएगा, लेकिन मैं उसका एक मुखारविंद या उसका एक मुख का स्पर्श, वो मेरे मेरे को स्तनपान करे, इतना तो मैं सुख ले लूं। पहले यह विचार आया इतना सुंदर बालक देखकर। थोड़ी देर के बाद जब तीन कदम में पूरा मांग लिया, उसकी बहन ने अपनी भाई की धन संपत्ति जाती घर में से तो कोई सहन कर लेता क्या? बालबाई ने क्या किया? बालबाई ने कि मेरे भाई की धन संपत्ति वहां से आ रही है, महाराज हड़प कर लेगा, ये जानी नहीं चाहिए, का राज दरबार में चली जाए, कहाँ कहाँ जाए? पानी में चली गई ना। ऐसे बलि राजा की बहन ने भी सोचा कि मेरी भाई की संपत्ति जा रही है बलि की, तो अंदर एक द्वेष, एक घृणा, एक ईर्ष्या पैदा हुई। फिर पहले यह सोचा था कि उसके मुख से मेरा, मेरे को स्तनपान करे, फिर यही पल में और विचार आ गया, घृणा पैदा हुई ना, तो एक पल में विचार बदल गया कि उसको स्तनपान तो कराऊं, लेकिन विष वाला। कैसा? विष वाला। इसलिए पुतना तो आई, स्तनपान भी कराया, पर कैसा कराया? विष वाला। जब स्तनपान कराने लगी, पुतना आई ना, कितना बड़ा रूप लेकर आई है, उसमें तो कई कोषों का भागवत में वर्णन बताया है, लेकिन मैंने अभी बताया कि वो आलंकारिक माध्यम से है, आलंकारिक रूपक माध्यम से वर्णन किया गया ऐसा कोष का शरीर, क्योंकि गोकुल की सीमा मर्यादा इतनी नहीं थी। ऐसा कैसे पुतना का इतना बड़ा बॉडी, वहां सात कोस की ऐसी बताइए पुतना को, इतनी बड़ी नहीं थी, इतनी विशाल काय अंदर की विचार, ऐसे अंदर की घृणा, दृष्टि, क्रोध, ऐसा भाव लेकर आई ना वो, वो थी। ऐसी पुतना को जब विषपान, और उसको किसने उद्धार किया? किसने उद्धार किया? कृष्ण ने। किसने उद्धार किया? फिर मैंने शक्ति सुंदर साजी एक घंटे के लिए पहले क्यों समझाई, ये यहां पर मैं स्पष्टीकरण करूंगी। इसका, इसके पीछे का कोई कारण था। कितनी शक्ति थी अंदर? चार। उसमें किस शक्ति ने उसको, उसका उद्धार किया? विष्णु भगवान की। किसकी शक्ति ने? विष्णु भगवान की। विष्णु भगवान की किस शक्ति ने उद्धार किया? गौलों की शक्ति ने। किसने? गौलों की शक्ति ने। क्योंकि सुंदर साथ जी गौलों की शक्ति ने इसलिए उद्धार किया, और मैंने अभी भी बताया कि विषपान इसलिए किया, कराया कि थोड़ी देर पहले उसको भाव था कि मैं स्तनपान कराऊं, थोड़ी देर के बाद भाव बदल गया और विषपान कराया, क्योंकि उसके भाई को तीन कदम में मांग लिया ने। यह मैं भेद स्पष्ट करूंगी कि उसने जो मारने वाली शक्ति है, कभी भी अक्षरातीत किसी को मारता नहीं है, तो विष्णु भगवान की शक्ति भी क्यों मारे? ये भी गौलों की अखंड की तो है, क्यों मारे? ये भी उद्धार करेगी ने, ये भी उद्धार करेगी, उसने भी मारा नहीं है। फिर मैं और स्पष्टीकरण करूंगी कि तभी हाथ में शस्त्र के कोई अस्त्र लिए नहीं है। क्यों नहीं लिए, पहले तो यह समझ लो। अक्षरातीत की जो शक्ति अंदर बैठी थी उसने तो पहले मारा ही नहीं पुतना को, ये पहले भूल जाओ। मारा किसने? तो विष्णु भगवान जो जीव जिसका आधार लेकर गौलों की शक्ति बैठी थी उसने मारा। लेकिन उसने भी क्यों मारा यह भी मैंने अभी बताया। और मारा इसलिए सुंदर साथ जी, शस्त्र और अस्त्र से नहीं मारा है। कहां तक शस्त्र अस्त्र हाथ में नहीं लेंगे? ग्यारह साल और बावन दिन की लीला तक शस्त्र या अस्त्र हाथ में नहीं लेंगे, क्योंकि तब तक, तब तक ध्यान से सुनना, तब तक गौलों की शक्ति अंदर लीला कर रही है ने, और अक्षरातीत की शक्ति भी अंदर लीला कर रही है। दो शक्ति होगी तब तक अस्त्र शस्त्र हाथ में लेना नहीं पड़ेगा। ये दोनों शक्ति जब चली जाएगी, गौलों की शक्ति भी चली जाएगी पुष्टि मार्ग मानने वाले की, और Nijanand संप्रदाय में अक्षरातीत की जो आवेश शक्ति आई है वो भी चली जाएगी। उसके बाद जब हम मथुरा में पहुंचेंगे, मथुरा में चार लीला पूर्ण होगी। उसके बाद जब विष्णु स्वरूप की सिर्फ शक्ति अंदर रहेगी, विष्णु वाला जीव की, यह भागवत में बहुत सुंदर वर्णन किया है। मैं अभी बता दूं यहाँ कि जब ये विष्णु वाली शक्ति आई, लेकिन उसका भागवत में बहुत विस्तार से वर्णन है, मैं बताऊं अभी। जब मथुरा में देवकी के गर्भ से जब जन्म हुआ तभी रोहिणी नक्षत्र था। क्या था? ग्रह और नक्षत्र राशि के आधार पर मथुरा की जेल में वहां उसका वासुदेव नाम था। क्या था? भागवत में बताया वासुदेव था। फिर यहाँ सात आठ घंटे के बाद जब गोकुल में पहुंचे, फिर सखिया वधावा बधाई लेकर आई। फिर सुंदर साजी थोड़े दिनों के बाद अभी गर्गाचार्य नाम रखेंगे ना, हम अभी किस लीला में पहुंचे? अभी तो पूतना पांचवें छठे दिन में पहुंचे ने। एक डेढ़ साल में भागवत में बताया कि डेढ़ साल के बाद गर्गाचार्य उसका नाम कृष्ण रखते हैं। क्या रखते हैं? कृष्ण रखते हैं। तो सुंदर साथ जी वहां वासुदेव था, फिर यहाँ आने के बाद फिर ग्रह नक्षत्र के आधार पर उसका नाम डेढ़ साल के बाद कृष्ण रखा गया। क्या रखा गया? कृष्ण रखा गया। ये भागवत के आधार पर, मैं पुराणों के आधार पर बता, बता रही हूं आपको। फिर आगे लीला हुई, जो हमने पुतना की लीला को भी देखा। पुतना की लीला में हमने दो शक्ति को देखा, उसमें गौलों की शक्ति, अक्षरातीत की शक्ति और विष्णु भगवान के जीव और अक्षर की आत्म, ये चार शक्ति की लीला के साथ और हम आगे बढ़ेंगे। तो फिर शकटासुर, तृणावत, अघासुर, बकासुर, ऐसे कई कंस राजा उसके मामा खिलौने भेजते रहते हैं, ऐसे कई राक्षसों को भेजते रहते हैं। शकटासुर ऐसे एक राक्षस थे। ये राक्षस सकट मतलब जो वो बैलगाड़ी होती ना, हिंदी में उसको बैलगाड़ी होते हैं बोलते हैं, और गुजराती में उसको બળદ ગાડું बोलते हैं। ગુજરાતીમાં બળદ ગાડું, જે આપણે ગાડું લઈને જાય ને બળદને જોડીને, सकट मतलब बैलगाड़ी, गाड़ी, सकट मतलब गाड़ी। एक दिन जसोदा गांव में, गांव में गोकुल में बहुत बड़ा उत्सव था। बहुत ब्रजवासी गोप बाल के गोपिकाएं किसके घर पहुंची? उत्सव मनाते मनाते नंद जी के घर पहुंची। जसोदा माता जी सब ब्रज बालकों को, गोपिकाओं को, गोप बालकों को देखकर इतने आनंदित हो गए, इतने भाव विभोर हो गए कि वो उसमें मस्त हो गए और लाला को कहाँ सुला दिया? सकट गाडू जो बोलते हैं ना, उसकी गाड़ी के नीचे एक झूला बनाकर उसमें सुला दिया। और माताजी और सब गोपिकाएं सब किसमें मस्त हो गई? उत्सव मनाने में मस्त हो गई। ये किसकी बात है सुंदर सा जी? ये कोई घटनाक्रम में नहीं कह रहे हूं। हमारे घर में कोई प्रसंग होता तो हम राज जी को कहाँ रख देते? बोलिए श्री Prannath. किसका प्रसंग है? मैंने शकटासुर का क्यों लिया? क्या भागवत में सुखदेव मुनि ने वर्णन नहीं किया था क्या? और बहुत टाइम से, बहुत साल से कई भक्तजन द्वापर से सुनते आ रहे, और भी भागवत अभी जी चल रही है, चल रही है ना। मेरा कहने का क्या भाव है? क्या मैं प्रसंग कह रही हूं? हम राज्य को कहाँ रख देते, उत्सव में कहाँ लग जाते हैं? कई बार राज्य को भोग लगाया, आरती हुई नहीं हुई, चलो ना आज तो बहुत जल्दी है चलेगा, मैं आने के बाद पोढ़ाऊनी या भोग वहां बोल लूंगी, जहां थाली निकले वहां बनेगी ना खाने के टाइम पे, वहां भोग लगा लूंगी, चलेगा। इसमें क्या है? चलता है ना सुंदर साथ जी, चलता है। चलो ये तो दूरी की बात रही। किसके घर पे अभी राज जी नहीं आए? कई सुंदर साथ ऐसे हो गए कि राज जी भी घर पे नहीं आए। मेरे को पहले तो यह बता दीजिए कि पति के बिना आप कैसे रह पाती हो? जो आपने दावा ले लिया कि मैं उसकी अर्धांगिनी हूं, आत्मा हूं, ब्रह्मात्मा हूं, सुंदर साथ हूं, ब्रह्म सृष्टि हूं, तो राज्य के बिना घर में कैसे रह पाती? पहले तो यह बता दीजिए। कहा ये आपके पति नहीं है कि आगे नहीं बोलूंगी, मेरे साथ होने आप। बोलिए श्री Prannath. सुंदर साथ जी, सकट मतलब गाडू, गाड़ी, बैलगाड़ी जो आती ना वो, उसके नीचे सुला दिया। माता जी तो उत्सव मनाने में मग्न हो गई, किसी को सुधी नहीं रही कि लाला को वहां सुलाया है। ऐसे में कंस का काम बन गया। ऐसे एक छोटा सा रूप लेकर ये गाड़ी पर राक्षस नामक, सकट नामक एक राक्षस बैठ गए और क्या किया, क्या किया? बात हमारी है, बात हमारी है, कोई सकटासुर की नहीं है। हमारे घर में यही लीला रोज, नहीं तो कोई बात बात नहीं, लेकिन एक महीने में एक बार तो बीतती ही होगी, एक बार तो, क्योंकि जाना ही होता ना एक बार तो महीने में, कोई बार सप्ताह में भी जाना होता है। सुंदर साथ जी, लाला ने क्या किया? लाला ने ऐसे तो कई बार रो रो के माता जी को बुलाया, लेकिन माता जी सुनी। ये बोलते नहीं ना, हम इस तरफ, ये बोलते नहीं ना मंदिर से, बोले कभी इस तरफ मत जवाब देना, इस तरफ बोलिए। ये कभी भी मंदिर से बोलते हैं कि मेरे पास आओ, मेरे पास आओ, चाय नाश्ता फिर बाद में बनाओ, झाड़ू पोछा बाद में करो, मेरे पास आओ, मेरे पास बैठो, मेरा वाणी का मंथन करो, मेरे साथ राजी राजी बोलते मेरे साथ बात करो, परमधाम की बात जानो, ये बोलते हैं क्या? मत देना आप इस तरफ। क्या कभी भी बोला कि सुबह हुआ बाल भोग धराइए, दोपहर हुआ दोपहर का दोपहर का राजभोग धराइए, शाम हुआ, है क्या बोला? इसलिए उसकी ओर ध्यान नहीं देते ने, वो रोते रहते हैं। क्या करते हैं? रोते, ऐसे रोना नहीं, समझ गए? मैंने कल भी बताया था कि 400 साल से धनी हमारा इंतजार करे गुम्बर जी दरबार में, नूरी तन से झूले पर विराजमान महामती के धाम दिल में 400 साल से इंतजार कर रहे। लाला ने तो थोड़ी देर के लिए सकट में गाड़ी में इतना ही पैर हिलाया, रुला, वो अब स्वयं रोए। माता जी ने सुन भी लिया, आ भी गई, लेकिन हम 400 साल से सुन नहीं रे। कितनी बार कार्यक्रम हुए, कितने मंदिरों की पूरियों के कितने कार्यक्रम, कितनी परिक्रमा, पता नहीं कितनी माला फेर ली, घुमा ली ने 108 मन के वाली, बहुत कर लिया, बहुत पाठ कर लिया, नित्य क्रम कर लिया, बहुत कुछ कर लिया। मेरे को एक प्रश्न अंदर से उठता है, मैं पूछूं आपको कि राज्य अभी क्यों दीदार नहीं दे रहे हैं? समझ में आ रहा है? बहुत कुछ कर लिया, लाला रोया, माताजी सुन नहीं रही है। फिर क्या किया लाला ने पता है? मैं आपकी ही बात समझाऊंगी, हमारी ही बात लूंगी। लाला ने ऐसे पूरी प्रेशर से, जबरदस्ती से हम ऐसे ऊंचे पैर कर कर ठोकर लगाई, जो सकट था ने, गाड़ा था ने गाड़ी, वो नीचे गिर गई, राक्षस नीचे दबाकर मर गया। तो सब दौड़ कर आई। कौन? गोपिकाएं। माता जी ऐसे ही श्वास गले तक आ गया, अरे लाला को क्या हुआ, अरे लाला को क्या हुआ, लाला नीचे दबा गया, लाला मर जाएगा, लाला को क्या हुआ।
गाड़ी के नीचे आ गया ना लाला। हम कब राज्य के पास जाते हैं, कब मन्नत मांगते, कब मन्नत मांगते? जब नीचे दब जाते ना। कब मन्नत मांगते, राज्य के पास कब जाते हम? जब हमारा सब कुछ। माताजी कब गई उसके पास? लाला जब पूरा नीचे दबा गया। लाला किसी से दबने वाला, ये तो पूरे संसार को दबाएगा लेकिन किसी से दबने वाला नहीं है। ऐसे सकट फिर सबने गाड़े को उठाया, ये तो एक लीला की आड़ी का। फिर लाला को लेकर सीने से लगाया, सीने से गले में गले मिलाकर लगाया। फिर बोला लाला कुछ हुआ तो नहीं ने? अरे लाला तो मंद मंद मुस्कुरा रहा है, मेरे को नहीं, आपको क्या हुआ, इतनी मानता है मन्नत मांग ली, आपको क्या हुआ? मैं तो बहुत सालों से नौतनपुरी में बैठा था, बहुत सालों से मंगलपुरी में बैठा था, बहुत सालों से पद्मावती में बैठा था, कभी भी मेरे पास आई नहीं। आज थक गई, संसार से हार गई, खेल में सिर तक थक गई ने, जब दुख पर दुख दुख पर, तभी मेरे पास आई हो, ऐसे नहीं आई हो, ऐसे नहीं है। जब हम थक जाएंगे ना संसार में, एक बार आह निकल जाएगी ना आह, तभी राज जी के पास जाएंगे। ऐसे शांति से अभी तो बैठे हो, ऐसे राज जी के पास नहीं जाते। जाते अभी फॉर्मेलिटी है हमारी, चाहे दो घंटे ध्यान कर लो, एक घंटे वाणी पढ़ लो, मंदिर की पुरियों की परिक्रमा कर लो, चाहे जितना भी कर रहे हो ए टू जेड, ये तो सिर्फ फॉर्मेलिटी है। सुंदर सा जी, मैंने कल भी बताया था, आज मैं अलग मोड़ से बताऊंगी। एक बार तो संसार से मरना ही होगा। आज जीते जीते मरो या कल मर, मरने के बाद तो मरना ही है। रोते रोते मरो या हंसते हंसते मरो। एक पंजाबी में कहावत है, कोई फकीर हो हुआ, फकीर को एक व्यक्ति ने पूछा कि की रब्द पाना, पंजाबी में है की रब्द पाना, परमात्मा को कैसे प्राप्त किया जाए, परमात्मा को कैसे प्राप्त किया जाए। तब वो संत फकीर ने बोला, ये भी एक कहावत है और स्वामी विवेकानंद और रामकृष्ण परमहंस के बारे में बीती हुई घटना पर पण एक घट कहावत है, एक घटनाक्रम है। उसने बोला कि परमात्मा कैसे प्राप्त किया जाए। तभी उसने बोला कि विवेकानंद चलो नदी के किनारे।
नदी के तट पर लेकर गए, फिर बोला चल नदी में अंदर, नदी के अंदर चल। अंदर ले गए, तट से अंदर गए, फिर गए, फिर गए गहराई में, मिडल में तो बहुत गहरा होता ने, वहां जाके बोला कि रुक जा, रुक गए। फिर रामकृष्ण जी ने ऊपर हाथ दबाया, क्योंकि पानी यहां तक तो आ ही गया था। कहां तक आ गया था? नीचे से चरण से यहां तक आ गया था। फिर दबाते गए, मुंह ढक गया ने। फिर बोले अरे गुरुजी मैं मर जाऊंगा, ये तो पानी सिर पर आ रहा है। फिर बाहर निकाला, फिर नीचे दबाया, फिर बाहर निकला, ऐसे दो तीन बार किया। कितनी बार? फिर रामकृष्ण जी ने बताया जब तू पानी में गया तब कैसे आह निकल रही थी अंदर से कि मेरे को जल्दी से निकालिए, जल्दी से मैं मर जाऊंगा, अभी मर जाऊंगा, मैं पानी में डूब रहा हूं, मेरे को क्यों दबा रहे हो ऊपर से। स्वामी विवेकानंद जब इतनी गहरी आह, इतनी गहरी आह जब तेरे अंदर से परमात्मा के लिए निकलेगी ना, तभी परमात्मा एक पल दूर नहीं है, एक पल दूर नहीं है। हम तो बस, मैंने बोला ना, बस ऐसे शांति से, ऐसे आराम से भक्ति कर रहे हैं। ऐसे शकटासुर इसके बाद तृणावर्त एक आंधी के रूप में आया। जैसे बारिश के टाइम पे तेजी से वायु बहती ना, तेजी से वायु बहती, तो आंधी के रूप में तृणाव्रत आया और कृष्ण जी माता जी के गोद में, जसोदा माता जी की गोद में बैठा था। ऐसे माता जी की गोद भारी होने लगी। थोड़ी देर में माता जी को लगा, जसोदा जी को, कि मेरी गोद क्यों भारी हो रही है, मेरी गोद क्यों भारी हो रही है। तृणाव्रत नाम के राक्षस जब कृष्ण को लेकर उठाने के बाद जा रहा था तो गोद में भारीपन होने लगा, क्योंकि कृष्ण ने एक लीला की ने कि वो उठा नहीं पाए। वो तृणावत को सुंदर साथ जी वहां से लेकर क्या किया, उसको पकड़ के फेंक दिया और मार दिया, और उसका उद्धार भी गोलोक की शक्ति विष्णु स्वरूप ने कर दिया। उसमें भी धामधनी ने हमको बताया कि सुंदर साथ जी हमारे जीवन में ऐसी कई आंधियां, कई तूफान आते ना हमारे जीवन में, कई संकट नहीं आते क्या? आते ना हमारे जीवन में भी। धामधनी हमारे पर पल पल मेहर उसकी कबाई तले रखा, उसकी छत्र साये में रखा, हमको एक पल राज जी उसकी नजर से दूर नहीं कर रहे हैं। ऐसी जीवन में कई आंधियां आती है संसार में, परिवार में आती ना आंधियां, कई तूफान आते ने, कई अनघटित घटनाएं घट जाती, लेकिन राज जी उसमें से हमको बचा लेते। ऐसे माहेश्वर तंत्र में एक प्रमाण दिया कि शिव जी पार्वती जी को एक बात और भी मैं आगे बढ़ाऊं जो आने पहले मैंने बोल दी, उसमें पार्वती जी ने जब बोला था कि मेरे को मुक्ति कहाँ मिलेगी, ये बात मैं यहाँ जोड़ दूंगी क्योंकि यहाँ भी ये घटित होगी। तब पार्वती जी को शिव जी ने बताया कि अट्ठाईसवें कलयुग के अंतिम में ये ब्रह्मात्माएं, ये सुंदर साथ, ये आत्माएं परम धाम से, दिव्य ब्रह्मपुर धाम से आएगी। उस टाइम पे हे पार्वती जी आप यह समय को मांगना, तभी ये ब्रह्मात्माओं का ही नजर से, ये ब्रह्मात्माओं के चरण कमल के यहाँ आने से तुम्हारी मुक्ति होगी। विचार कीजिए सुंदर साथ जी कि पार्वती जी की मुक्ति के लिए, हमारे चरण कमल की धूली के लिए माहेश्वर तंत्र में शिव जी ने बोला। और बात में आधी छोड़ी, हमारे जीवन में कई तूफान उठते हैं, कई ऐसे आंधी आती है। ये माहेश्वर तंत्र में भी बताया कि ऐसे परम धाम की ब्रह्मात्मा इस संसार में आएगी तो ये पूर्ण ब्रह्म परमात्मा भी इस संसार में आएंगे। इससे पहले कभी आए नहीं थे, अभी भी नहीं है, आने वाले अट्ठाईस में कलयुग में आएंगे। और ये आत्माओं जब ये इस संसार में आएगी, आने के बाद अपने घर, माहेश्वर तंत्र में शिव जी ने बताया, अपने घर, अपने पति Prannath प्रियतम और अपने निज स्वरूप आत्मा को जब ये भूल जाएगी तो कौन आएगा? अक्षरातीत पार ब्रह्म उस आत्माओं को ये संसार में से निकाल कर, अज्ञानता रूपी अगाध सागर से निकाल कर मेहर सागर के रूप में अंदर लेने के लिए वो आएंगे। ये बात माहेश्वर तंत्र में पुराण संहिता में भी बताई गई है सुंदर साथ जी। तो विचार कीजिए कि हमारी बड़ाई, हमारी गरिमा कितनी बड़ी है सुंदर साथ जी, कितनी महान है। ऐसे तृणावत के बाद ब्रह्मा जी का गर्व, उसके बाद इंद्र का भी अहंकार, मर्दन वो भी धनी, गर्व जो जिस चीज को आया, किसको? ब्रह्मा जी को और इंद्र को। वो उसमें एक लीला या आप दो लीला जो पूरी होगी तो ले लेंगे, एक लीला ले लेंगे सुंदर साथ जी। एक दिन नारद जी आ गए ब्रह्मा जी के पास और नारद जी ने बोला, परमपिता हे ब्रह्मा जी, आपको पता है पारब्रह्म अक्षरातीत की आवेश शक्ति ब्रजमंडल में आ चुकी है, आपने दर्शन कभी भी किया? तो ब्रह्मा जी ने बोला कि नहीं, मैंने दर्शन नहीं किया। तभी बोला कि क्यों दर्शन नहीं किया? तो उसने बोला कि क्यों, मेरे को पता नहीं रहता, अक्षरातीत की शक्ति आती और मेरे को पता नहीं रहता, ऐसा तो होता ही नहीं है। तो सुंदर शाह जी यहाँ भी एक भेद खुलेंगे, ब्रह्मा जी क्यों दर्शन के लिए आए? ब्रह्मा जी दर्शन के लिए क्यों आए? क्योंकि अभी मैंने थोड़ी देर पहले एक रामायण के प्रमाण दिए थे ने, रामायण के प्रमाण दिए थे ब्रह्मा विष्णु महेश तीनों देव है, वो एक पानी के बुलबुले की तरह बनते हैं और महाप्रलय में मिट जाते हैं। और वहां ब्रह्मा जी दर्शन के लिए क्यों आए? क्योंकि अवतार तो बार बार आते थे सुंदर साथ जी, लेकिन इस बार क्यों आए तो वो मानते नहीं थे। फिर ब्रह्मा जी कृष्ण तत्व के अंदर जो अक्षरातीत की आवेश शक्ति बैठी थी उसकी परीक्षा के लिए गए। राज्य तो तन की मन की दिल की सब चोरी जान जाते हैं। जैसे ब्रह्मा जी आए तो ब्रह्मा जी जैसे आए ऐसे गोप बाल के जो सब अपनी टोली टोली में अपने अपने ग्रुप में मंडल में ऐसे वनों में जो अपना भोजन लेकर गए थे साथ में, वो खा रहे थे। ब्रह्मा जी को देख लिया, कृष्ण जी को पता लग गया कि मेरी परीक्षा लेने के कारण आए हैं। तो जो मक्खन जो भी घर से लाए थे वानगी मिठाई, उसमें से मक्खन लेकर पहले सामने वाले गोप बालक के मुख में दिया, उसका जुठन जुठा हुआ, फिर उसके होठ पर से लेकर थोड़े से बाइट थोड़े से टुकड़े अपने मुंह में डाला। वो किसको दिखाया? ब्रह्मा जी को। तो ब्रह्मा जी को पता लगा, अरे अभी तो नारद जी कह रहे थे कि ब्रह्मा जी के अंदर, कृष्ण जी के अंदर अक्षरातीत की आवेश शक्ति आई, आप दर्शन करने के लिए जाओ। ऐसा अक्षरातीत, ऐसा पार ब्रह्म जुठन खाए, ये भी गोप बाल को, गरीब घर के बालक और ऐसे गंदे बालक का जुठन खा रहे, उसको पहचान नहीं हुई। उसने क्या किया, सब गोप बालक जो छोटे छोटे और गाय और बछड़े को हरण करके गुफा में कैद कर दिया, बंद कर दिया। यहां कृष्ण जी को पता लग गया, लेकिन कुछ बोलते नहीं है। ऐसे करते करते एक साल बीत गई। एक साल के बाद फिर नारद जी गए ब्रह्मा जी के पास, बोलते के हे ब्रह्मा जी पता है वहां तो ऐसी गाय, गाय ऐसे ही बछड़े सब घास, गाय घास या चारा चर रही है, वहां तो कोई कम हुए ही नहीं, वहां तो गोपाल कैसे है, गाय बछड़े सब है। ब्रह्मा जी ने बोला ऐसा होता ही नहीं, अरे मैंने तो सब चुरा के गुफा में कैद कर दिया है, तो लाओ मैं देखूं। वो चल के आकर वहां देखा तो गुफा में जाकर फिर उसको एक शंका हुई कि नहीं ऐसा नहीं होगा। फिर गुफा में गए तो वहां भी ऐसे ही है, फिर यहाँ आए वनों में तो वहां भी है। फिर आश्चर्य में पड़ गए, उसको सोचने की बुद्धि भ्रष्ट हो गई। फिर सोचा कि अरे साक्षात ये तो ब्रह्म है, साक्षात ब्रह्म है, मैंने उसकी परीक्षा ले ली। पश्चाताप करने लगे, अभी तो मेरे को क्षमा याचना करनी पड़ेगी, माफी मांगनी पड़ेगी। फिर वो कृष्ण जी के पास आए। कृष्ण जी के पास आने के बाद जब क्षमा चाहते हैं तब कृष्ण जी ने बाल गोपाल को बोल दिया, अपने टोली मंडल को बोल दिया, युद्ध के पूर्व बोल दिया कि आप आज अन्नकूट का, आज क्या दिन है, अन्नकूट का दिन है, आज एक भोजन के एक कण नीचे गिराना नहीं। आप जो पत्तल में खा रहे वहां पत्तल थे, क्या थे, यहाँ स्टील के थाली या कटोरे नहीं थे, पत्तल में जो खा रहे हो उसमें से एक कणिका भी नीचे गिरना नहीं चाहिए, आप सब खा लेना, जो बचे हैं थोड़े छोटे छोटे कण वो भी गाय को खिला देना। आज नदी में कुछ कोई जगह हाथ मुंह भी धोना नहीं और डालना भी नहीं है, कूड़े में भी डालना नहीं है, ये बोल दिया क्योंकि पता लगा नहीं फिर ब्रह्मा जी आए हैं। ब्रह्मा जी मछली बने, एक कण भी प्राप्त नहीं कर पाए। कौवा बने, एक कण भी प्राप्त नहीं कर पाए। यह बात सुंदर साजी Prannath जी ने हमारे सेवा पूजा के पद में आती है। कोटि जतन ब्रह्मा करी थाके, सो जूठन नहीं पाए, सो जूठन धनी सहज कृपा सो पंचम निसदिन। कोटि यत्न कर पाए ब्रह्मा जी, कर लिया, लेकिन एक कण भी प्राप्त नहीं कर पाए, क्योंकि ब्रह्मा जी किसके वंशज से, वो पुराणों में भी एक बात लिखी है, लेकिन समय हमारे पास नहीं है। सुंदर साथ जी उसमें लिखा हुआ है, कि जब गर्भ में था, भागवत में भी लिखा कि गर्भ में था श्री कृष्ण जी का जो विष्णु वाला जीव, तब स्तुति की, बाहर आने के बाद पहचान नहीं पाया। ब्रह्मा जी के वंशज ही भृगु है। भृगु ने विष्णु भगवान की छाती पर, सीने पर जो ठोकर मारी थी, लात मारी थी, ये भी एक शास्त्रों के प्रमाण है। क्यों मारी थी सुंदर साथ जी? और विष्णु भगवान ने भी बोला कि मेरी कठोर सीने से, छाती से आपको, आपका कोमल चरण में ठोकर तो नहीं लगी ने, ऐसा विष्णु भगवान ने सामने बोल दिया था। ऐसे भृगु, ब्रह्मा जी के वंशज में भृगु और उसके वंशज अभी एक आगे और वितक में लीला आएगी तभी मैं बताऊंगी। ब्राह्मण पत्नियों ने पहचाना, लेकिन ये ब्राह्मणों ने नहीं पहचाना, पंडित लोगों ने। तो ये ब्राह्मण के वंशज ब्रह्मा जी पहचान नहीं पाए अक्षरातीत को। ऐसे अक्षरातीत की सुंदर सा जी अंगनाएं आत्माएं, ये आत्माएं की चरण रज कौन खोज रहे हैं? ब्रह्मा, विष्णु और महेश, हम सभी आत्माएं की चरण रज, लेकिन हम, हम कौन हैं? हमारे अंदर बैठने वाला निज स्वरूप आत्मा कौन है, इसको हमने अभी तक नहीं पहचाना है कि हम कौन हैं, कहाँ से आए हैं और ये संसार और शरीर छोड़ने के बाद जाना कहाँ है, हमारी गरिमा क्या है, हमारी महिमा क्या है। सुंदर साथ जी उसके बारे में अभी हमने अभी तक नहीं जाना। इसलिए तो हम ये नारायण के अंतर्गत जितने भी सपन के जो भगवान अवतार देवी देवता बने हैं उसकी पूजा कर रहे हैं। और वो किसकी पूजा कर रहे हैं? वो हमारी पूजा करें, हमको ढूंढ रहे हैं, हमारी चरण रज ढूंढ रहे हैं, लेकिन हमको ये पता नहीं है। मैंने अंतिम में विस्तार से इसलिए लिया कि अभी शीतला सातम आएगी और क्या आएगा मेरे को तो पता नहीं, कितना त्योहार कितना फेस्टिवल आता है। तो सब लोग ऐसे वो मिट्टी वाला शीतला माँ बनाएंगे, सब उसकी पूजा करेंगे। और क्या आएगा उससे पहले? कुछ आएगा? नाग पाचम आएगी। अरे ऐसे ऐसे बहुत कुछ आएंगे। मैं एक दिन मैं जब ध्यान में थी खेत में, तो पास में एक कोई सुरापुरा दादा की कोई एक पत्थर, एक फरे बैठे, कुछ बैठे वहाँ पत्थर, वहाँ रोज प्रणाम करने के लिए बहुत लोग आते पीछे ही, तो वहाँ रोज ही घंटी बजती रहती। तो मैं एक दिन उसको पूछा कि किसकी पूजा कर रहे हो, तो उसने बोला कि ये नाग देवता की यहाँ पूजा हो रही है, हमारा सुरापुरा जो दादा है उसकी परदादा की। तो मैंने बोला कि ये नाग तो आपने पिक्चर एक तस्वीर बनाई है, फोटो बनाई है, वो एक पर्दे के पर एक चित्र किए है। इससे अगले दिन मेरे खेत में एक नाग निकले थे, एक सर्प निकले थे। मैंने बोला कि उसको क्यों नहीं पूजते हो आप, जो पूजना ही है तो वास्तविक नाग को पूजो ने।
असल असल नाग है। आप नहीं समझे, मैं समझाऊं, कोई बात नहीं, आप बंद कर दो। मैं बताऊं, जो आपको नाग को पूजना ही है, मैं बताऊं, आप मेरे को मेरी की पूजा करेंगे या मेरे पुतले या स्टैच्यू लगाए गए सर्कल में उसकी पूजा करेंगे? बताइए मेरे को, मेरी पूजा करेंगे या स्टैच्यू की करेंगे? सत्य कौन है, जीवंत कौन है? ये है ना, समझ गए? जीवंत नाग की पूजा कीजिए ना, पकड़ कर एक शून्य में डालकर। उसकी क्यों कर रहे हो? वो थोड़ी हलने वाला है, हिलने वाला है, वो थोड़ी ऐसे करेगा। उसकी करिए पूजा करनी है तो पकड़ कर। समझ गए मेरी बात? अरे समझ में नहीं आ रहा है, प्रवाह में ऐसे ही जा रहे, ऐसे ही जा रहे। कोई बात नहीं, जितनी अधूरी बातें रही मैं कल बताऊंगी। बोलिए सी सी Satguru महाराज श्री जियावर धाम के समस्त सुंदर प्रणाम।